Hello, percentile booster for JEE aspirant. तो भैया जैसे कि आप लोगों को मालूम होगा JEE Mains 1 हमारा कंप्लीट हो चुका है। JEE Mains 2 की प्रिपरेशन I hope आप लोगों की सबकी शानदार तरीके से चल रही होगी। इसी शानदार तरीके से चलने वाली आपकी प्रिपरेशन को थोड़ा सा और एम्पलीफाई करने के लिए ये जेईई की Percentile Booster सीरीज लॉन्च हुई थी, जिसमें आज हम लोग कवर करेंगे चैप्टर जिसका नाम है electrostatics. ठीक, तो जैसे कि आप लोगों को आई होप आप सब लोगों को पता होगा कि इस सीरीज में हम लोग जो है जो क्वेश्चंस आए हुए हैं, पीवाईक्यूज जो आए हुए हैं, उसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे, उनको सॉल्व करेंगे। उनसे रिलेटेड हमारी ये पूरी कोशिश रहेगी कि कम से कम समय में कैसे ज्यादा से ज्यादा पूरे चैप्टर्स को हम लोग यहाँ पर रिवाइज कर पाए। ठीक, तो बिना कोई वक्त जाए किए हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। चीजें स्टार्ट करने से पहले एक चीज बेटा मैं आपको बता दूं, जितने भी क्वेश्चन मैं यहाँ पे लूंगा वो सारे क्वेश्चंस रहेंगे JEE Mains में जो आए हुए हैं। ठीक, तो उसको देख के कभी ये ना सोचिएगा कि सर ये तो बहुत सिंपल सवाल है। अरे भाई सिंपल सवाल है का मतलब ये कि सिंपल सवाल आए हुए हैं। ठीक, तो इसका मतलब आप ये ना सोचिएगा कि सर आप हाई फाई लेवल के सवाल, हाई फाई लेवल के सवाल भी करेंगे फॉर the jee advanced की सीरीज जब लॉन्च होगी तो हम उसके लिए भी करेंगे। लेकिन यहां पर जो मेन मुद्दा है वो मुद्दा है मेरे भाई किस तरीके से आपकी परसेंटाइल इंप्रूव हो जाए। कोई बच्चा अगर 90 परसेंटाइल लेके आया तो भैया तू किसी तरीके से 98 99 पहुंच जा, कोई 95 लेके आया तो तू भी 99 घिसक जा, किसी कारण बस कोई 50-60 पे रह गया 50-60 परसेंटाइल तो भैया खींच खांच के तू भी आ जा, किसी 90 क्रॉस कर जा। तो बेसिकली मुद्दे की बात यह है, हम यहां पे रियलिटी के बारे में बात करेंगे। रियलिटी मतलब सच्चाई, सच्चाई मतलब जो आया हुआ है JEE Mains में आया हुआ है। तो जितने मैक्सिमम से मैक्सिमम पॉसिबल क्वेश्चंस हैं JEE Mains 2021 के और 2022 के with in the time limits, क्योंकि हमारे पास उतना टाइम भी नहीं है कि हम सारे क्वेश्चन को डिस्कस कर पाए यहाँ पर electrostatics में, लेकिन मेजोरिटी ऑफ द क्वेश्चन वो हम लोग बेटा यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ठीक, और इसमें आपको जिस बात का ध्यान देना है वो मैं आपको बता दूं कि हो सके, क्योंकि यार मेरे भाई अगर तू लेक्चर देख रहा है ना तो उसका फायदा उठाओ। फायदा उठाने का जो तरीका है वो तेरा ये होना चाहिए, जो भी यहां पे क्वेश्चन आएगा पॉज द स्क्रीन और स्क्रीन क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। ठीक, पॉज द स्क्रीन, क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। कोशिश कीजिएगा कि 2 मिनट के अंदर क्वेश्चन आपका हो जाए सॉल्व, क्योंकि एग्जामिनेशन में भी 2 मिनट ही हमको चाहिए होती है। 25 मिनट में हमको जो है, सॉरी 25 क्वेश्चन करने के लिए हमारे पास 1 घंटा होता है। ठीक, आप ये मत सोचिएगा कि अरे यार इसमें तो ये है, इसमें तो ऐसा करना होगा, खत्म कहानी, अरे ये तो गोल गोल घूम रहा है, इधर वाला फोर्स निकाल लो, क्यू इंटू ई कर दो बराबर एम स्क्वायर बाई are कर दो, आंसर आ जाएगा। ये नहीं करना है। ठीक, ये क्योंकि बहुत बड़ा डिफरेंस होता है ये बोलना कि भाई साहब इसमें सेंट्रीपिटल फोर्स बराबर एम स्क्वायर बाई are कर दो तो आंसर आ जाएगा, और जब आप सॉल्व करने जाते हो एग्जाम में और सॉल्व करते वक्त जब वहां पे सिली मिस्टेक्स हो जाती है, गलती हो जाती है, तो इसमें बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। तो ये सब नहीं चलेगा कि ऐसा कर दो हो जाएगा, वो टीचर बोले तो समझ में आता है, ठीक, लेकिन एज ए स्टूडेंट भैया ये रहा पेन, ये रही रफ कॉपी, सॉल्व करके दिखा और लास्ट तक आंसर निकाल के दिखा। अगर तेरा आंसर बिल्कुल सही आया तब मान के चल कि तेरी प्रिपरेशन बिल्कुल सही चल रही है। क्लियर है? बीच में अगर तो कहीं गड़बड़ आ रहा है, कैलकुलेशन मिस्टेक कर रहा है कहीं पे और होच पोच हो गई है, सवाल थोड़ा सा गलत पढ़ ले रहा है, आंसर तू गलत निकाल दे रहा है, इन that case समझ जा कि तू अभी JEE Mains 2 के लिए प्रिपेयर्ड नहीं हुआ है, अभी बहुत कुछ तेरे को सीखना बाकी है। तो भैया बिना वक्त को जाया किए शुरू करते हैं।
पहला सवाल आपके सामने आपकी स्क्रीन पे ये रहा, मैंने आंसर भी टिक कर दिया है, ठीक है, जितने बेस्ट पॉसिबल आंसर थे वो आप लोग अपना मैच कराइएगा। मैं हो रहा हूं किनारे, जल्दी से क्वेश्चन को करो आप लोग ट्राई। चल भाई साहब, sir two identical charge particle each having the mass 10 kilogram and charge इतना placed on a horizontal table with a separation of L between them. भैया दो चार्ज पार्टिकल को रख दिया, दोनों के बीच का गैप कितना है भाई साहब, एल है, और वो जो इक्विलिब्रियम में है, अच्छा इक्विलिब्रियम है, बहुत ही बढ़िया। If the coefficient of friction between the each, uh, particle and the table is इतना, find the value of L. Okay, बहुत ही बढ़िया। ये वो ये कहना चाह रहा है कि भाई ए, थोड़ा सा पतला हो भाई, ये चार्ज है क्यू, ये भी चार्ज है क्यू, दोनों इक्वल है ना भाई साहब, आइडेंटिकल है, और ये दोनों चार्जेस जो है इक्विलिब्रियम में है। जाहिर सी बात है, अगर मैं बात करूं आइडेंटिकल का मतलब अगर ये पॉजिटिव है तो ये भी पॉजिटिव है, पॉजिटिव पॉजिटिव का मतलब हो जाएगा रिपल्शन, तो ये इसको भगा रहा होगा कि भैया तू जा दूर, ठीक, ये इसको इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स इधर लगा रहा होगा, ये जाना इधर चाहता है लेकिन इक्विलिब्रियम पर है, इसका मतलब इसको किसने बैलेंस किया होगा, इसको बैलेंस किया होगा फ्रिक्शन ने। तो तू बोलेगा कि सर देखो इन that case friction लग रहा होगा इस तरफ, सेम सिचुएशन इसके लिए हो जाएगी, इस पे फोर्स लगा होगा आगे तो फ्रिक्शन लगा होगा पीछे की तरफ, और फ्रिक्शन मेरे भाई स्टैटिक होगा, काइनेटिक नहीं होगा, क्योंकि ये दोनों रुके हुए हैं। और अगर ये इक्विलिब्रियम में है तो तू सीधी बात बोलेगा कि सर अगर इक्विलिब्रियम में है तो ये वाला फोर्स बराबर ये वाला फोर्स, that means इस फोर्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, K Q one Q two by इनके बीच का सेपरेशन अगर आर है, एल स्क्वायर बराबर फ्रिक्शन। स्टेटमेंट तो ये सही है, ठीक, कायदे में इस फ्रिक्शन को हम लोग म्यू एम जी तो नहीं लिख सकते, ठीक, अगर जो बच्चा अच्छे से फ्रिक्शन वाला चैप्टर समझता है, पढ़ता है, उसको पता है कि म्यू एम जी क्या होती है, स्टैटिक फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू होती है, ठीक, स्टैटिक फ्रिक्शन तो एक वेरिएबल फोर्स होता है, ठीक, जिसकी वैल्यू डिपेंड करती है एक तरीके से आपने कितना फोर्स अप्लाई कर रखा है। लेकिन क्योंकि इसने यहाँ पे वर्ड यूज कर दिया लिमिटिंग इक्विलिब्रियम, मतलब बस मरझल्ली सी आदत में, बस मरझल्ली सी कंडीशन में है, वो हल्का सा भी करेगा तो भग जाएगा साला। इसका मतलब फ्रिक्शन की जो वैल्यू है, अब हम चाहें तो यहां पर लिख सकते हैं कि जो भी लग रहा होगा वो स्टैटिक का मैक्सिमम लग रहा होगा, that is equal to mu S into M G. खत्म सवाल, क्लियर है, that is equal to mu S into M G. हमने बहुत डिटेल में पढ़ लिया, उसने फ्रिक्शन कोएफिशिएंट दे रखा है, म्यू एस म्यू के बारे में बात नहीं की है, तो अच्छी बात है, इसका मतलब म्यू एस और म्यू के दोनों बराबर होंगे। Just put the value, get the answer. Teacher का काम समाप्त हुआ, तेरा काम चालू हुआ, फटाक से सॉल्व कर, ठीक। चलो आओ मैं सॉल्व करा देता हूं हल्का सा। सर के होता है नाइन इंटू टेन टू की पावर नाइन, ठीक है, ओके। सर देखो चार्ज, चार्ज कहां है, क्यू। सर ये हो गया चार्ज का स्क्वायर, तो मैं डायरेक्ट आंसर लिख रहा हूं फोर इंटू टेन टू की पावर माइनस सात दूनी चौदह बटे L square, that is equal to, ठीक, म्यू एस, म्यू एस कितना भाई, कहां गया, एक बटे चार इंटू एम जी, मास कितना है दस इंटू टेन टू की power minus three into G. Ten to minus three का मतलब यूनिट का विशेष ध्यान दे रखा है, ग्राम में दे रखा है, किलोग्राम में नहीं दे रखा है। एक बात और बता दूं, मेरी बोलने की स्पीड ऑलरेडी टू एक्स होती है, मैं उसको थोड़ा धीरे करके बोल रहा हूँ, स्पीड स्लो की है मैंने pw में आके, इससे पहले मैं ऑफलाइन क्लास में था, वहाँ मेरी स्पीड टू एक्स हुआ करती थी, <laughs> ठीक है, तो इसलिए स्पीड थोड़ा डाउन कर रहा हूँ। हो सकता है किसी बच्चे को मेरी स्पीड बोलने की तेज लगे, तो भैया वहाँ पर एक ऑप्शन दिया होता है पॉइंट सेवन फाइव एक्स का या पॉइंट फाइव एक्स का, आप चाहें तो वो ऑप्ट कर सकते हैं, और आप चाहें अगर आप प्रो लेवल के हैं तो आप टू एक्स पे भी जा सकते हैं। बस खत्म। मेरे हिसाब से क्वेश्चन बेटा यहीं पे सॉल्व हो चुका है। अब इसके बाद की कैलकुलेशन है, ठीक है, आंसर यहां पर बारह है। मैं मन ही मन में इसको सॉल्व करा देता हूं। देख देख चार चौक सोलह, इधर आ जाएगा, ठीक है, सोलह नमा एक सौ चवालीस, वन फोर्टी फोर, ठीक, एल स्क्वायर उधर जाएगा, ठीक, एल स्क्वायर बराबर one forty four into something something something, ठीक है, तो एल बराबर under root of one forty four into something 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 में साला दस ही है और कुछ नहीं है, तो इसका मतलब आंसर will be twelve centimetre, ठीक। मैं यहाँ पे ये वाला काम तुझे कर रहा हूं कि solve and get L square बराबर under root one forty four into something, that means L बराबर निकल के आ जाएगा बारह सेंटीमीटर। क्लियर है? ठीक, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन तुम्हारी स्क्रीन पे ये रहा, और भाई साहब ऐसा सवाल है ये जो जब मास्टर क्लास में कराता है तो बच्चे हंसते हैं क्या यार ये तो आता है, ठीक, लेकिन जब एग्जाम में है ना, मतलब ये ऐसा आर्टिकल था जो अभी तक अनटच रहा, मतलब ज्यादा किसी ने, किसी बच्चे ने इस बात पे ध्यान दिया नहीं कि इससे भी सवाल आ सकता है, ठीक। आप लोग जरा स्क्रीन को पॉज करें और जल्दी क्वेश्चन को ट्राई करें। ये काइनेटिक एनर्जी है, ठीक, सुनो ध्यान से। मैं थोड़ा सा एक बात और बता दूं बेटा, क्योंकि मेरा काम क्वेश्चन को समझाना, डिस्कशन करना और उसके साथ साथ उसके आजू बाजू की काम काम की चीजें भी रिवाइज कराना है, तो इसलिए हमें हर एक क्वेश्चन में आप ये ना सोचें कि सर एक क्वेश्चन को तो आप तीन मिनट चार मिनट लगा रहे हो डिस्कशन में। डिस्कशन में बेटा टाइम लगता है क्योंकि मैं केवल ओनली सॉल्यूशन डिस्कस नहीं कर रहा हूं, उसके आसपास की चीजें भी एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। तो इस चीज में आप ये एटीट्यूड रखें कि हम सर की बात से क्या अच्छी से अच्छी बात यहां पर जो है, अ, हम लोग अपने काम की सर की बातों से निकाल सकते हैं, ठीक ठीक। तो भाई साहब सवाल बेसिकली ये है, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि अक्सर हम लोग जो इलेक्ट्रिक फील्ड याद करते हैं वो या तो भैया भरे हुए गोले की कर लेते हैं कि अंदर भरे हुए गोले के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड होता है रो आर बटे थ्री एप्सिलॉन नॉट, या बाहर कर लेते हैं कि बाहर भी इलेक्ट्रिक फील्ड होता है K Q by R square भरे हुए गोले में, ठीक, या होलो स्फीयर में याद रख लेते हैं कि अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होती है, बाहर electric field K Q by R square होती है, या कंडक्टिंग गोले के लिए याद कर लेते हैं कि कंडक्टिंग गोले के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होती है, बाहर K Q by R square होती है। अक्सर यही फॉर्मूले ऐसे होते हैं जो अक्सर हम लोग याद करते हैं, लेकिन इस सवाल में हुआ इसमें सॉलिड स्फीयर आ गया, सॉलिड सिलेंडर आ गया, ठीक। तो अक्सर काफी बच्चों को मैंने ऐसा नोटिस किया है कि वो इसका फॉर्मूला याद नहीं रखते हैं कि ये चौल, ये जो है सॉलिड लॉन्ग सिलेंडर आपका है बेसिकली, तो यहां कहां इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी होती है बेटा ये भी आपको पता होना चाहिए। मैं आपको रिवीजन करा देता हूं कि सॉलिड स्फीयर के अंदर, सॉलिड यार स्फीयर जबान से निकल रहा है, प्लीज संभाल लेना इस चीज को, सॉलिड सिलेंडर, ठीक, सॉलिड सिलेंडर के अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती थी वो होती थी रो आर बटे two epsilon not, Gauss law से निकाल के आता था, ठीक। और सॉलिड स्फीयर के बाद जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वो होती है rho two epsilon naught R into R square.
सर आपको कैसे याद है? मैंने कहा देख, मैंने देख कैसे याद रख रखा है, ध्यान से देख कि इसका जो ग्राफ आता है ना वो ऐसा आता है, ठीक है। और ऐसा ही ग्राफ तेरा सॉलिड नॉन कंडक्टिंग गोले में भी आता है। अगर मैं ऐसा बोलूं कि भाई साहब ये गोला है, इसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड भरी पड़ी है, सॉरी चार्ज भरा पड़ा है, नॉन कंडक्टिंग है, बताओ यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड किस तरह से, किस हिसाब से चेंज होती है, तो शायद आपको याद होगा कि उसका ग्राफ भी कुछ ऐसा ही होता था। दोनों की शक्ल सूरत एक है, लेकिन कायदे में मैथमेटिकल दोनों ग्राफ अलग अलग है। जब हम लोग यहां पे देखते थे भरे हुए गोले के अंदर, तो वहां इलेक्ट्रिक फील्ड आती थी मेरे भाई रो आर बटे थ्री एप्सिलॉन not अंदर इनसाइड। तो इसका मतलब electric field is directly proportional to R, ठीक। बाहर आती थी के क्यू बाई आर स्क्वायर, तो इसका मतलब electric field is one upon R square के प्रोपोर्शनल। यहां पर क्या होता है, यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड भी आर के प्रोपोर्शनल होती है, लेकिन यहां electric field one upon R के प्रोपोर्शनल होती है। अगर मैं बात करता हूं किस पे, लॉन्ग सिलेंडर सॉलिड चार्ज। ये बेसिकली कहानी। I hope इनमें थोड़ा सा भी कंफ्यूजन तेरे को नहीं होना चाहिए। खैर मैं सवाल पे लौट के वापस आता हूं, आसपास की चीज रिवाइज करा दी है। उसने बोला कि भाई साहब एक चार्ज पार्टिकल है, एक charge particle Q revolves around the cylinder in a circular path, kinetic energy of the particle is. ठीक है भाई साहब, अब इसके चारों तरफ कौन घूम रहा है भाई साहब? चार्ज पार्टिकल घूम रहा है। चार्ज पार्टिकल अगर घूम रहा है, सर्कुलर मोशन कर रहा है, तो घूमने के लिए क्या चाहिए? सेंट्रीपिटल फोर्स। कौन देगा? Electric field. तो मैं अगर ऐसा बोलूं कि भाई साहब आर डिस्टेंस दूरी पर यहां पर एक सपोज प्लस क्यू चार्ज है, अब जैसे मैंने प्लस क्यू चार्ज मान लिया तो सवाल गलत हो गया। क्यों सर? एक बात बताओ, आप यहां प्लस मान रहे हो और ये प्लस मान रहे हो, प्लस प्लस तो रिपेल करेगा ना, तो इसका मतलब कैसे काम चलेगा? मैंने कहा बात सही है, इसका मतलब ये जो चार्ज पार्टिकल है ना, ये चार्ज पार्टिकल एक तरह से निगेटिव हो जाएगा। सो सेम सवाल अगर मुझे jee advanced में बनाना होता तो क्वेश्चन में कुछ इस तरीके के रखता, मल्टीपल चॉइस में सवाल रख देता, पहला क्वेश्चन एक ऑप्शन ये रख देता, एक ऑप्शन ये रख देता कि चार्ज जो है must be a negative charge, ठीक, या ये वाला चार्ज और ये वाला चार्ज अपोजिट नेचर का होना जरूरी है ताकि अट्रैक्शन हो, और अट्रैक्शन वाला फोर्स क्या दे देगा उसको centripetal force M V square by R के बराबर कर दोगे आप, ठीक। तो मुझे यहां पर, यहां पर या तो इसको निगेटिव मानो या फिर इसको निगेटिव मानो, सीधी सी बात है, इसके अलावा और कोई ऑप्शन यहां पर है नहीं, क्योंकि सेंटर की तरफ मेरे को फोर्स चाहिए जो सेंट्रीपिटल फोर्स इसको गोल गोल घुमाएगा। तो अगर ये ऐसे ऐसे गोल गोल घूम रहा है भाई, तो आप बोलोगे कि सर देखो इधर फोर्स लग रहा होगा Q into E और that is equal to M V square by R. खत्म कहानी, ये आपका कंसेप्ट है। मैं बोलूं कि सर Q की वैल्यू पुट कर दो, Q, Q E की वैल्यू बताओ, आउटसाइड कितना है, रो आर स्क्वायर बटे two epsilon naught R that is equal to M V square by R. और भैया देखिए आर से आर कैंसिल आउट हो गया। और मजे की बात पता है क्या आई, उससे पूछा क्या है, काइनेटिक एनर्जी। तो इसका मतलब काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, half M V square that is equal to half से मल्टीप्लाई कर डिवाइड कर दे, ये दो दो चार बन जाएगा, एक बटा चार, ठीक है, रो आर स्क्वायर क्यू लगा के बटे ओए ठीक है, चेक कर ले। हाँ सर ठीक है, कौन सा ऑप्शन मैच करा भाई साहब? ऑप्शन मैच कर गया इसमें, मुझे दिखाई दे रहा है सी ऑप्शन मैच कर गया तेरा। सी है ना? नहीं सी भी नहीं है। ओए सी भी नहीं है, देख रहा है कितना कंफ्यूजिंग ऑप्शन है भैया। देखिए Q rho Q rho R square four, A option is correct. ये है बेसिकली इसके पीछे की कहानी। और सुन मेरी बात, यही सवाल अगर jee advanced में आता, चार ऑप्शन सुन। पहला option kinetic energy of the particle will be, ठीक है, या आपसे सीधी बात पूछता। दूसरा, velocity is independent on the radius of the orbit. सोच, यहां से जब तू वी निकालेगा तो देख आर वाला टर्म तो कैंसिल आउट हो गया, इसका मतलब तू आर रेडियस में घुमा या टू आर रेडियस में घुमा, बंदे की स्पीड तो सेम ही रहेगी। सोच, सुनने बड़ा अजीब लगता है यार, ऐसा कैसे हो रहा है, यहां घूमेगा तो भी स्पीड सेम, वहां घूमेगा तो भी स्पीड सेम है। बोले हाँ, क्योंकि स्पीड जो आ रही है इस सवाल में क्या आ जा रही है, इंडिपेंडेंट होता है, स्मॉल are आ जा रही है। तो इसका मतलब वो आर रेडियस में घूमे या टू आर रेडियस में घूमे, बंदे की स्पीड सेम रहेगी, मोमेंटम सेम रहेगा, काइनेटिक एनर्जी सेम रहेगी। इसका मतलब इसी पे भी मल्टीपल, मल्टीपल चॉइस में आपसे सवाल बनाए जा सकते हैं। I hope तेरा दिमाग थोड़ा सा खुला होगा यहां पर, और तुझे एक चीज की कीमत पता चली होगी कि बेटा electrostatics में फॉर्मूले याद होना बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कहां गया भाई? अगला क्वेश्चन तुम्हारे सामने ये रहा, जस्ट स्क्रीन को पॉज करें, ट्राई करें। चलो, उसने बोला कि magnitude of the electric field बता दो। यहां पर एक infinite in the diagram a very large plane sheet, भैया बहुत बड़ी शीट है, ठीक। ये सवाल थोड़ा सा बच्चों को थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल भी लगा था कि उनको लगा था कि सर ये आ, आ, कुछ गलती कर गए, कंफ्यूज हो गए थे बच्चे थे, शायद उनको वेरी लार्ज प्लेन का मतलब नहीं पता था, ठीक। उसने बोला भैया बहुत लार्ज प्लेन शीट है, तो ऐसा समझ ये आईपैड जो है मान के चलिए बहुत लार्ज, बहुत लार्ज प्लेट है, ठीक, बहुत बड़ी प्लेट है, और मैं कहना चाह रहा हूं भैया यहां आर डिस्टेंस दूरी पर इलेक्ट्रिक फील्ड बताओ और टू आर डिस्टेंस दूरी पर इलेक्ट्रिक फील्ड बताओ। तो भाई लार्ज प्लेट कहने का मतलब ही यही है कि सर हमें इलेक्ट्रिक फील्ड हर जगह पे लिखनी है sigma by two epsilon naught. खत्म सवाल। आप चाहे आर पे बात करें, यहां पे बात करें या वहां पे बात करें, आप बोलोगे sir electric field will be sigma by two epsilon naught, that means answer will be C. अब आप लोगों के डाउट सुनो। सर पहले तो वो एल दूरी पे था, मैंने कहा हाँ। अब वो टू एल पे चला गया, मैंने कहा हाँ। सर दूरी तो बढ़ गई, मैंने कहा हाँ। सर इलेक्ट्रिक फील्ड तो कम होनी चाहिए। तो मैं बोलूंगा अगर साले तू दूरी दुगनी करेगा तो ये जो लार्ज प्लेन शीट है ना, मैं इसको सौ गुनी कर दूंगा, सौ गुनी ऊपर सौ गुनी नीचे, इधर सौ गुनी इधर सौ गुनी, क्योंकि लार्ज का मतलब क्या है, ठीक है, वो तो कितना भी बड़ा हो सकता है ना। मैं कह दूंगा तू समझ जा बहुत बार, तू कहेगा कि सर मैं और बढ़ा दूंगा, मैं कहता हूं मैं शीट को और बढ़ा दूंगा, ठीक। तो ये बात तुझे समझनी पड़ेगी यहां पर कि लार्ज शीट का मतलब है इलेक्ट्रिक फील्ड is uniform, हमको मानना पड़ेगा। अब कोई बच्चा अगर ये पूछे कि क्या ये बात सच है कि इस केस में यहां पर और यहां पर दोनों केस में इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जैक्टली बराबर होगी, अगर तू इस बात पे आ जाएगा तो फिर अपन बोलेंगे ये बात कॉमन सेंस की है कि एग्जैक्टली बराबर तो नहीं होगी। अगर सपोज मैं यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू बोलता हूं एक लाख, ठीक है, मैग्नीट्यूड वाइज, तो यहां पर जाहिर सी बात है एक लाख तो नहीं होगी, एक लाख से थोड़ी सी कम होगी, 99, समझ गया, निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे दशमलव नौ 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 नौ, थोड़ा सा वेरिएशन आ सकता है, ठीक है। लेकिन क्योंकि हम लोग यहां पर जो एजम्पशंस मान के चलते थे, एरर, एरर में आपने देखा होगा इसका जो फॉर्मूला निकल के आता था, जो डिस्क से हम लोगों ने इसको डिफाइन किया था, तो उसको जो छोटा सा पार्ट यहां पर आता है उसको हम लोग नेग्लेक्ट कर देते हैं। बात समझ में आ रही है? आपने एरर एनालिसिस में थोड़ा सा देखा होगा कि हाँ सर थोड़ा सा वेरिएशन अगर होता है तो हम उसको नेग्लेक्ट कर देते हैं। तो यहां पर अगर एक लाख है तो यहां पर अगर मैं बात करूंगा तो आएगा निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे दशमलव नौ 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 नौ, छोटी सी एरर आ सकती है जिसको हम लोग यहां पर नेग्लेक्ट कर देंगे। लेकिन क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से हम तो यही बोलेंगे yes both are equal. Clear है? चलो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। मैं इस पे एक सवाल और देता हूं आपको, जरूर ट्राई कीजिएगा, ठीक है। एक क्वेश्चन ये है कि भाई साहब यहां पर और यहां पर दोनों के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस का मैग्नीट्यूड बताओ कितना, निकालो जल्दी, लिखो लिखो लिखो, बी पार्ट लिखो। जो लोग यहां पर अब कॉपी कर रहे हैं, सॉल्व कर रहे हैं क्वेश्चन को, बी पार्ट में आंसर निकाल के दिखाओ। What is the magnitude of potential difference between P one and P two. ठीक सर, देखो इलेक्ट्रिक फील्ड यूनिफॉर्म है, मैंने कहा हाँ सर, अगर आप डेल्टा we निकालना चाहते हो मैग्नीट्यूड वाइज तो सर सिंपल सी बात है, ये हो जाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड इनटू दोनों के बीच का गैप, और दोनों के बीच का जो गैप है वो मेरे भाई कितना है एल। इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी हो जाएगी sigma by two epsilon naught into L will be the potential difference. खत्म कहानी, क्लियर है? चलो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। और एक बात बताऊं, ये लार्ज प्लेट है ना, हाँ, इसके बाजू में एक प्लेट और लगा दे, निगेटिव, निगेटिव प्लेट, ठीक ऐसे ही, हाँ सर, तो वो क्या बन जाएगा कैपेसिटर। क्या बन जाएगा कैपेसिटर। कैपेसिटर का मतलब ये क्या, यही तो था ना कि दो प्लेट से इक्वल एंड अपोजिट चार्ज किए, very close to each other है। और यहां लार्ज का मतलब ये नहीं है कि सच में लाखों करोड़ों किलोमीटर का है, लाखों किलोमीटर बड़ा लंबा छोड़ा है, नहीं ऐसा नहीं है। लार्ज का मतलब ये भी हो सकता है कि ये हो तो बहुत छोटा सा एक मीटर की रॉड हो, लेकिन ये जो पॉइंट्स हो ना वो बहुत करीब हो। जैसे कि मैं तुझसे बोलूं कि ये भी लार्ज हो सकता है, बस जो पॉइंट है वो पॉइंट तरफ बिल्कुल इसके करीब है, सुई की नोक के बराबर करीब हो गया, तो उसके लिए बहुत बड़ा दिख गया। तो बेसिकली छोटा या बड़ा it's just a relative term. I hope आप समझ रहे होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन तुम्हारे सामने ये रहा। हाँ हाँ ठीक है, वही कहना चाह रहा था मैं, ठीक। If a charge Q is placed at the center of a closed hemisphere non-conducting surface, total flux passing through the curve would be। कितना सिंपल सवाल है ये, jee main का आया सवाल है बेटा, हर टीचर क्लास में कराते हैं, ठीक। कि भैया एक चार्ज पार्टिकल को भैया हमने यहां पे रख दिया तो बता दो ये इस जगह पे रख दिया, इससे कितना फ्लक्स पास करेगा, ठीक। सॉल्यूशन आपको मालूम ही होगा, मैं एक बार फिर से एक्सप्लेन कर देता हूं कि सर एक काम करो, नीचे एक आइडेंटिकल स्फीयर और लगा दो, हेमिस्फीयर, ठीक। अब ये चार्ज पूरे गोले के सेंटर पे आ गया और सेंटर पे आ गया तो पूरे गोले से जो इलेक्ट्रिक फील्ड निकलेगी, सॉरी फ्लक्स निकलेगा, उसकी वैल्यू हो जाएगी क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट। पूरे गोले से, आधे गोले से कितना हो जाएगा सर? आधा, ड्यू टू सिमेट्रिसिटी। खत्म सवाल। अब आप ये मत समझना कि सर इतना सिंपल सवाल क्यों पूछ लिया सर, आप क्यों करा रहे हो। अरे भाई jee advanced में भी आया इस साल, देखो jee advanced में ऐसा आ गया था इस बार, फिर ऊपर हला ये रखा हुआ ना हेमिस्फीयर, इसकी जगह पर कौन रख दिया उसने, और कौन रख के कह दिया भैया चार्ज पार्टिकल है मैंने यहां पे रख दिया, चेक कर लेना, इस, इसी साल आया था सवाल ये, ठीक। और उसने बोला कि अब ये बता दो ये जो ऊपर वाला स्लेंट वाला एरिया इससे टोटल कितना फ्लक्स पास करेगा। तो आप बोलोगे सर जैसे आपने एक गोला ऊपर, एक हेमिस, ये क्या बोलते हैं इसको, कोन, एक कोन ऊपर रखी है सर, वैसे एक कोन सर नीचे की तरफ रख दो तो सर ढक गया पूरा, सिमेट्रिसिटी मेंटेन है, जितना फ्लक्स ऊपर उतना फ्लक्स नीचे, total flux is Q by epsilon naught, इसका मतलब आंसर will be इसके Q by two epsilon naught. जो एडवांस का सवाल था इस साल का। क्लियर है? चलो भाई नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन ये रहा। उन्होंने बोला 2.4 ए एंड बी और मैग्नीट्यूड इतना इतना respectively are placed at the distance d apart, electric field at the mid point O between the charges इतना, distance between the point charge A and B is. बेटा सवाल बहुत ही आसान है, कैलकुलेटिव सवाल है, समझ मारी बात। आप स्क्रीन को पॉज करें प्लीज, क्वेश्चन को देख के जरूर ट्राई करें, कर फटाक से। चलो आ जाओ सर। देखो अब मैं क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका बताता हूं, ठीक है। देख अगर ये क्यू है तो देखिए माइनस क्यू, वैल्यू हमेशा लास्ट में पुट करो, हमेशा याद रखना। अगर तू बीच में शुरू में वैल्यू पुट करेगा ना तो कैलकुलेशन को लास्ट तक कैरी करना इज डिफिकल्ट टास्क, हो सकता है बीच में कोई गलती हो जाए, ठीक, इसलिए लास्ट में जाके वैल्यू पुट करो आप लोग, ठीक। तो उसने बोला कि सर देखो ये अगर प्लस क्यू चार्ज है तो ये माइनस क्यू चार्ज है, दोनों के बीच का जो गैप है वो डी है। अब उसने बोला है कि सर मिड पॉइंट पर जो है इस जगह पर इलेक्ट्रिक फील्ड बता दो कितनी होगी, खत्म। ये गैप कितना है सर, ये गैप है सर डी बाई टू, ये गैप कितना है सर, ये गैप है सर डी बाई टू, ठीक। सर ये क्यू से इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरफ और इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरफ, तो अगर मैं ई नेट के बारे में बात करूंगा सर इसकी वजह से हो जाएगा K Q by D by two का होल स्क्वायर, ठीक, ठीक है सर। और इतनी ही इलेक्ट्रिक फील्ड इसकी वजह से आ जाएगी multiply by two, that is equal to दो दूनी चार दूनी आठ, एट के क्यू बाई डी स्क्वायर। मैं चाहता हूं कि आपको ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन ट्राई करा पाऊं, इसलिए सवाल को बेटा मैं यहीं छोड़ रहा हूं, इसलिए वहां पे नीचे इस तरह से रोना मत किया सर आप तो आंसर में आंसर सॉल्व करके नहीं दे रहे हो पूरा। I think इसके बाद को सॉल्व कर पाना, वैल्यू पुट करके सॉल्व करना, ये तेरे को आना चाहिए, ये तेरा पार्ट है बेटा, बात समझ में आ रही है, ये तेरे को आना चाहिए, ये तेरा पार्ट है। और अगर तू ये नहीं कर पा रहा है तो इसका मतलब समझ जा कि ये मेहनत यहाँ पे तेरे को वर्कआउट करने की जरूरत है। इसको अपन लोग कोटा के माहौल में स्पून फीडिंग बोलते हैं। बच्चा बोलते हैं ना सर फार्मूला में वैल्यू भी आप ही पुट करके दिखा दो, उससे बच्चे का सिलेक्शन होता भी नहीं है कभी, और कभी वो इस बात को सीख भी नहीं पाता है। फिजिक्स ना वो फिजिक्स सीख पाता है ना वो केमिस्ट्री सीख पाता है। इसके बाद का काम आपका है। आप या मैं आपको फिजिक्स सिखाऊँगा, मैं आपको कैलकुलेशन नहीं सिखाऊँगा कि देखिए ये कर ये कर, देख वैल्यू पुट कर, दो गुणा दो बराबर चार हो गया, ऐसा नहीं होता है, ठीक। उससे जो अच्छे बच्चे होते हैं उनका अननेसेसरी टाइम वेस्ट होता है। तो आप ई नेट की जो वैल्यू है वो ई नेट की वैल्यू बड़े ही आराम से ये वाली वैल्यू पुट कर दीजिएगा यहां पर, ठीक। और के की वैल्यू आपको पता है, क्यू की वैल्यू आपको पता है, डी स्क्वायर सॉल्व करके आप निकाल लीजिएगा, आंसर will be तीन मीटर, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन तुम्हारे सामने ये रहा। उसने बोला if electric potential at any point X Y Z is given by इतना, इलेक्ट्रिक फील्ड बता दो इस पॉइंट पर कितना होगा। डायरेक्टली सवाल है, डायरेक्टली सवाल है, स्क्रीन को पॉज करो, क्वेश्चन को ट्राई करो। चलो सर देखो, जो आप केवल एक्स के बारे में बात कर रहे हो तो इलेक्ट्रिक फील्ड में लिख सकता हूं डीवी बाई डीएक्स। ये गलती काफी बच्चे कर देते हैं क्योंकि वो भूल जाते हैं कि यहां पर एक माइनस भी था, यहां पर एक माइनस भी था। तो अगर मैं यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड पूछूंगा एक्स में तो आप यहां पर लगा दोगे आई कैप। अगर कुछ और फंक्शन दिया होता three x square plus four y cube plus ten z cube, तो हम लोग उसका पार्शियल डिफरेंशिएशन से उसको हम लोग सॉल्व करते हैं, ठीक। तो यहां पर तो बोलेगा सर चुपचाप इसको डिफरेंशिएट कर दो, छह तीन दूनी छह, सिक्स एक्स, और यहां लगा दो भैया माइनस, ठीक, और यहां चिपका दे क्या आई कैप। अब बताओ एक्स की वैल्यू कितनी है वन, तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो निकल के आएगी कितनी निकल के आ जाएगी minus six i cap, y कुछ है नहीं, जेड कुछ है नहीं, तो इसका मतलब electric field will be negative side में माइनस सिक्स आई कैप। खत्म सवाल। तो चेक करके देख ले, answer will be T, direct along the negative x axis. Clear है? एक चीज नोटिस कर रहा है तू, सवाल jee main में कैसे आ रहे हैं देख रहा है, either formula base, directly formula base, ठीक, ये डायरेक्टली वन स्टेप, दूसरे तीसरे स्टेप पे तो जाना पड़ ही नहीं रहा है, ठीक है, सारे सवाल वही आए हैं। तो इसलिए अपने पढ़ने की जो स्ट्रेटेजी है, जिन लोगों की परसेंटाइल 80 से कम आई है, 90 से कम जिन लोगों की परसेंटाइल आई है, मैं उनको यही बात बोलूंगा कि बेटा इस जो भी आज का सेशन है या जो भी सीरीज का सेशन है, उस सेशन के पे एक बार इस बात पे जरूर ध्यान दो कि यार हम, हमने पढ़ा क्या क्या है और एग्जाम में क्या क्या आ रहा है, ठीक है। मैं अभी के लिए चाहता हूं कि जितने भी सिंपल इस टाइप के लल्लू फल्लू सवाल आते हैं वो आप करके ले जाओ। अगर वो आपने सही कर लिया ना, यकीन मान इजिली तेरी 95 क्रॉस हो जाएगी, इजिली तेरी 95 क्रॉस हो जाएगी। वो तो मैं 90 कायदे में तो 99, 98 क्रॉस हो जाएगी, ठीक है। लेकिन मैं उन बच्चों के लिए बोल रहा हूं जो 30 परसेंटाइल, 40, 50, 60 परसेंटाइल वाले बच्चे भी हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है उन बेचारों को भी किसी तरह खींच के अगर आ जाए तो अच्छी बात ही नहीं है, ठीक। चलो खैर आगे बढ़ते हैं। अगला, अगला question, a positive charge particle of 100 mg is thrown in opposite direction to a uniform electric field of strength इतना। If the charge on the particle is इतना, ठीक है भाई साहब, and the initial velocity is इतना, how much distance it will travel before coming to rest momentary. अच्छा कितना अच्छा सवाल है, देख ध्यान से देख। उसने बोला है कि एक पॉजिटिव चार्ज है प्लस क्यू, ओए मैं क्यों करूं, स्क्रीन पॉज करो, ट्राई करो। चलो उसको क्या किया, thrown in opposite direction to uniform electric field, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड अगर मेरे भाई पीछे की तरफ है, ठीक है, तो इसको आपने आगे की तरफ फेंक के मार दिया बी नॉट वेलोसिटी के साथ। अब जाहिर सी बात है इलेक्ट्रिक फील्ड पीछे, फोर्स पीछे, एक्सेलरेशन पीछे, वेलोसिटी आगे, स्पीड डाउन, और जाएगा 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 और फाइनली ये बंदा रेस्ट पर आ जाएगा। आपसे पूछा जा रहा है कि बता दो कितना चलेगा। सवाल के करने के दो तरीके हैं भाई। पहला तरीका काइनेमेटिक्स। क्या सर देखो इलेक्ट्रिक फील्ड है यूनिफॉर्म, ठीक है सर, इलेक्ट्रिक फील्ड सेम हर जगह पर, ठीक है सर, इसका मतलब फोर्स हर जगह पे सेम, ठीक है सर, एक्सेलरेशन हर जगह पे सेम, ठीक है sir, acceleration equation of motion ठोक दे, सीधा लगा वी स्क्वायर बराबर U square minus two A S, ठीक, एक्सेलरेशन में सीधा लिख दिया क्यू बाई, ठीक, क्यू आई क्यू बाई एम कैसे, फोर्स लगेगा क्यू पीछे की तरफ और मास से डिवाइड करके एक्सेलरेशन, वेलोसिटी आगे, एक्सेलरेशन पीछे, इसलिए नेगेटिव साइन, खत्म सवाल, एक लाइन में तेरा आंसर निकल के आ जाएगा। डी बराबर B naught square M by two Q, बस, ठीक, ठीक है सर। अब तू वैल्यू पुट कर दे, तो भैया इसकी अगर वैल्यू पुट करो, वी नॉट स्क्वायर मतलब 200 का स्क्वायर चालीस हजार इंटू मास, मास है 100 मिलीग्राम, यूनिट का विशेष ध्यान देना, ठीक है, ऐसा ही सिस्टम में रखना है, 100 इंटू टेन टू की पावर माइनस थ्री, ये भी गलत हो जाएगा क्योंकि ग्राम होता तो तू टेन टू का माइनस थ्री लिखता, ये मिलीग्राम है टेन टू की पावर माइनस थ्री, ठीक है, यहीं पे बच्चों से गलती हो जाती है बस, बटे टू इंटू क्यू कितना भाई, Q Q Q Q Q चालीस micro coulomb into electric field कितनी है, टेन टू की पावर फाइव। आजा भैया काटा पीटी कर ले चाहे तो, वैसे तो काम आपको करना चाहिए था यार, इससे कैंसिल आउट हो गया, ठीक है, और पांच जीरो यहां पर है देख, और ये चार देख, ये पांच जीरो और ये एक जीरो कितना हो गया, छह जीरो हो गए, ठीक, एक दो तीन चार पांच छह, ये भी कैंसिल आउट हो गया, ठीक, ये आ गया चार बटे आठ बराबर पॉइंट पांच metre. D option is correct. Clear है, ये आपका हो गया method number one. Method number two, to work energy theorem से भी कर सकता है। क्या कि सब work done by all the force equal to change in kinetic energy. यहां पर फोर्स, यहां पर जो काम करने वाला बंदा है उसका नाम है only and only electrostatic force. Electric field किधर लग रही है, पीछे की, इलेक्ट्रिक फील्ड किधर है, पीछे की तरफ, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स किधर लगेगा, पीछे की तरफ, बंदा भागा किधर, आगे की तरफ, तो तू लिखेगा work done by electric field, मैं यहां पर लिख देता हूं दूसरे पेन से, सब work done by electric field तू लिखेगा sir force into displacement minus लगा के, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट आगे है, फोर्स पीछे की तरफ है। Work done by electric field equal to change in kinetic energy, final kinetic energy zero minus initial kinetic energy half M B naught B square, खत्म। माइनस माइनस कैंसिल आउट हो गया, स्टेटमेंट तेरा घूम फिर के वही निकल के आ गया।
क्लियर है? I hope तुझे सवाल समझ में आ गया होगा। कुछ बच्चे इसको मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन से भी कर सकते हैं, initial kinetic energy plus initial potential energy plus final kinetic energy plus final potential energy, वहां से थोड़ा सा लेंथी आ जाएगा, क्योंकि जब चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी लिखोगे तो वहां पर जब चेंज इन पोटेंशियल लिखोगे तो चेंज इन पोटेंशियल में आपको इलेक्ट्रिक फील्ड इंटू डी लिखना पड़ेगा। इन शॉर्ट फॉर्म अल्टीमेटली आना स्टेटमेंट यही है। ठीक, शॉर्टकट में मैंने तीन मेथड बता दिए हैं, सबसे सिंपल तो यही है, चुपचाप काइनेमेटिक्स लगा सॉल्व करके आगे बढ़ जाए। ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। क्वेश्चन को पॉज करें, स्क्रीन को पॉज करें, क्वेश्चन को ट्राई करें। चल, उसने बोला भाई साहब a point charge is brought in an electric field. अच्छा, इलेक्ट्रिक फील्ड में पॉइंट चार्ज लेके आ गए, चलो जी भाई साहब ठीक है, मान के चलो इलेक्ट्रिक फील्ड किसी जगह पे इधर थी ई, ठीक, और यहां पर आप कोई पॉइंट चार्ज लेके आ गए, ये ले, ठीक है। अब value of the electric field at the point nearer to the charge may increase if charge is positive. Correct है, बिल्कुल करेक्ट है। अगर मैं इस तरह बात करूंगा, इसके पास सपोज मैं एक गुलाबी वाला पॉइंट मान लेता हूं, तो इस जगह पर अब दो दो इलेक्ट्रिक फील्ड रहेगी, एक जो पहले से रखी हुई है, पहले से मौजूद है, एक जो ये हरा वाला चार्ज प्रोड्यूस करेगा, और अगर दोनों सेम डायरेक्शन में हो गए तो इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड जाहिर सी बात से बढ़ जाएगा। और अगर सपोज मैं बात कर रहा हूं इस तरफ, मैं बात कर लेता हूं सपोज इस नीले वाले पॉइंट पर, तो यहां इलेक्ट्रिक फील्ड कम हो जाएगी। क्यों कम हो जाएगी सर? क्यू चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड पीछे की तरफ आएगी, एक इलेक्ट्रिक फील्ड पहले से मौजूद है जो आगे की तरफ थी, एक इलेक्ट्रिक फील्ड पीछे की तरफ, दोनों अपोजिट डायरेक्शन तो घटेंगे, तो इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ भी सकती है घट भी सकती है, डिपेंडिंग ऑन द किस जगह पर आप यहाँ पे बात पूछ रहे हो। तो इसका मतलब this statement is correct. Next, an electric dipole है, अब बता क्या चल रहा है नोटिंग की, ठीक। अच्छा, ये वो नहीं है कि करेक्ट एक्सप्लेनेशन है या नहीं है, ये सवाल दूसरा है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है कौन सा स्टेटमेंट फॉल्स है। चलो भाई साहब देखते हैं। An electric dipole is placed in non uniform electric field. अच्छा, इलेक्ट्रिक डायपोल को नॉन यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर आपने रख दिया तो net force on the dipole will not be zero. भैया सीधी बात यह है, अगर इसके बारे में बात करें, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड नॉन यूनिफॉर्म है, इसका मतलब अलग-अलग जगह पर अलग-अलग इलेक्ट्रिक फील्ड है। डायपोल का मतलब होता है एक प्लस क्यू चार्ज तो दूसरा माइनस क्यू चार्ज। अगर यहां पर और यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड अलग-अलग है तो यहां पर फोर्स लगेगा Q into E one, यहां फोर्स लगेगा minus Q into E two. ठीक है, फोर्स की डायरेक्शन अपोजिट होगी, लेकिन जाहिर सी बात है क्योंकि दोनों जगह पर अगर इलेक्ट्रिक फील्ड अलग-अलग है तो फोर्स जाहिर सी बात है अलग-अलग ही आएगा, तो नेट फोर्स जीरो नहीं आएगा। तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट भी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। हम लोग jee mains को jee mains की हैसियत से अगर देखें तो second statement is correct. JEE advance की हैसियत से देखें तो अच्छे बच्चे समझ गए होंगे कि नॉन यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में, ठीक है, डायपोल पर फोर्स जीरो भी आ सकता है, नॉन जीरो भी आ सकता है। ठीक है, क्वेश्चन कैसा होता है, किस हिसाब से एग्जामिनर पूछना चाह रहा है, उसकी औकात के हिसाब से हमको आंसर देना होता है। समझ रहे हो? समझो। यहां इलेक्ट्रिक फील्ड 10, यहां पांच, यहां तीन, यहां दो, यहां जीरो, यहां माइनस पांच, बना दी मैंने, कर ले जो करना है तुझे, ठीक। यहां दस, ठीक है। एक डायपोल को मैंने ऐसे रख दिया जिसका माइनस क्यू तो यहां पर है और प्लस क्यू यहां पर है, ठीक। यहां पर भी इलेक्ट्रिक फील्ड दस, यहां पर भी इलेक्ट्रिक फील्ड दस, बीच में अलग अलग नॉन यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड। समझ में आ गई बात? मगर यहां और यहां मैग्नीट्यूड सेम हो गया इलेक्ट्रिक फील्ड का, डायरेक्शन भी सेम कर दी मैंने, ठीक। तो इन दैट केस अब इस पे नेट फोर्स क्या हो जाएगा? जीरो। ये केस भी याद रखना, ठीक है। लेकिन ये jee advanced की इतनी हैसियत नहीं है कि वो इतनी डिटेल में जाके पूछेगा, वो आपसे ऊपर ऊपर देख रहा होगा सारी चीजें, हवा हवा में पूछ के निकल जाता, तो तू हवा हवा में आप अच्छा ठीक है, अच्छा ठीक है, चलो आगे बढ़ जा, ठीक है, वो ठीक करो और निकल जाओ, ठीक। चलो मैं एक बार पूरा रिविजन करा देता हूँ। आप लोगों ने टॉर्क भी पढ़ा था, ठीक है। सेम केस ये, ये होता है, अगर किसी डायपोल को यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रखते हो तो नेट फोर्स जीरो और टॉर्क आता है P cross E. Torque zero भी हो सकता है, नॉन जीरो भी हो सकता है। अगर किसी डायपोल को नॉन यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रखते हो, ठीक है, so in that case electric field zero भी हो सकती है, सॉरी नेट फोर्स जीरो भी हो सकता है, नेट फोर्स नॉन जीरो भी हो सकता है। आप हमको डायग्राम बना के दिखाओ, आप हमको दिखाओ इलेक्ट्रिक फील्ड किस हिसाब से आप बना रहे हो, इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या है, आप पहले हमको ये बात बताओ, उसके बाद हम लोग सोचें। बात समझ में आ गई है? ठीक है, I hope तुम्हें बात समझ में आई होगी। और आ, किसी डायपोल को अगर नॉन यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रखोगे तो टॉर्क जीरो भी आ सकता है, नॉन जीरो भी आ सकता है। क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं। चलो चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तुम्हारे सामने ये रहा, ये सवाल है बहुत ही बेशरम सवाल, हर साल आ रहा है ये, हर साल, ठीक है, किसी ना किसी पेपर में ये जरूर आ रहा है, इसलिए इसको जरूर ध्यान से देख लेना। बट डाटा बदल बदल के, शक्ल बदल बदल के सवाल आता रहता है। जैसे कि a charge of चार microcoulomb is to divided into two, भैया चार्ज के दो टुकड़े करने, ठीक है, distance between them the two divided charges constant, अच्छा टुकड़े करके कांस्टेंट डिस्टेंस दूरी पे रख दिया, ठीक है। अब वो कहना चाह रहा है मैग्नीट्यूड ऑफ डिवाइडेड चार्ज बता दो कि force between them is maximum, ठीक। तो भैया मुद्दे की बात यह है कि मैं बोलूं एक पे चार्ज अगर एक्स है तो दूसरे पे जो चार्ज होगा वो फोर माइनस एक्स हो जाएगा, ठीक। अब वो कहना चाह रहा है बताओ फोर्स कितना लगेगा, तो बोलेगा सर देखो फोर्स बराबर लगेगा K Q one Q two upon R square, ये डिस्टेंस are है, ठीक। अब उसने बात बोली है कि सर इसको करना है मैक्सिमम, मैक्सिमम करने के लिए एक्स की वैल्यू क्या होनी चाहिए। तो शायद आप लोगों को पता हो, नहीं पता हो तो मैं बता देता हूं कि दो संख्याओं का सम अगर कांस्टेंट होता है तो उनका प्रोडक्ट मैक्सिमम तब होता है जब वो दोनों संख्याएं बराबर होती हैं। तो उससे यहां x और फोर माइनस एक्स का प्रोडक्ट इस f, जो वो चाहता है कि भाई साहब मैक्सिमम होना चाहिए, इसका मतलब x और फोर फोर माइनस एक्स दोनों बराबर होनी चाहिए, x equal to four minus x, that means two x बराबर फोर, दैट मींस एक्स बराबर टू। इसका मतलब चार्ज को आधा आधा बांट दे तो इसका मतलब जो फोर्स निकल के आएगा वो क्या निकल के आएगा, मैक्सिमम निकल के आएगा। पहला मेथड। दूसरा मेथड, अगर आपको इस फोर्स को मैक्सिमम करना है तो आप ये भी कर सकते हो, इसको डिफरेंशिएट करके इक्वल टू जीरो कर दो। देख अगर मैं अगर इसको मैं अच्छे से लिखूं तो कैसे लिख सकता हूं, के फोर एक्स माइनस एक्स स्क्वायर बटे आर स्क्वायर। ठीक, हमको क्या करना है, इसको डिफरेंशिएट करके इक्वल टू जीरो करना है। फोर एक्स का डिफरेंशिएशन फोर और एक्स स्क्वायर का minus two x that is equal to zero. तो यहां से भी एक्स की वैल्यू क्या निकल के आ जाएगी, दो निकल के आ जाएगी। जैसा तेरा मन करे वैसा तू कर सकता है। दो मेथड मैंने बता दिए, चलते हैं आगे। और तीसरा और सुन, पढ़ा था ना मैं इसमें A M is greater than G M, वो भी ठोक दे, वहां से भी आ जाएगा। ठीक है, चलो अगला question. Two identical metallic sphere A and B when placed at certain distance in air, हवा में रख दिया भैया, और दोनों पे जो फोर्स लगा वो एफ लगा। ठीक है, आइडेंटिकल है, ठीक है। इसका मतलब जो फोर्स होगा F K Q one Q two by R square. ठीक है, another identical uncharged sphere C first placed in contact with A, A के साथ उसने छुअन छुआई कराई, तो जैसी उसने ए के साथ छुअन छुआई कराई होगी तो ऐसा समझ दे, एक था हमारे पास ए, इस पे चार्ज था क्यू नॉट, एक था हमारे पास बी, इस पे चार्ज था क्यू नॉट, एक भैया गुलाबी वाला आया सी, तूने इसके साथ छुअन छुआई कराई। ठीक, छुअन छुआई के बाद हुआ क्या होगा कि सर क्योंकि आइडेंटिकल है तो चार्ज आधे आधे हो गए होंगे, ये भी क्यू नॉट बाई टू हो गया होगा भैया और ये भी क्यू नॉट बाई टू हो गया होगा, चार्ज आधा आधा बट गया होगा। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब उसके बाद क्या हुआ, अभी सर रुका नहीं है वो, C is first place in contact with A then in contact, अच्छा उसके बाद फिर बी के साथ और कांटेक्ट कर रहा है, वो छुअन छुआई कर रहा है, मतलब सी को अब बी के साथ छुअन छुआई करी, क्योंकि आइडेंटिकल है तो छुअन छुआई के बाद जो चार्ज होंगे वो आधे आधे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। तो मैं सॉल्व करने का तरीका बताता हूं, ये सब चीजें छोड़ो, तुम एक काम करो, तुम ना मान लो कि भाई साहब ए पे प्लस ट्वेंटी कूलम था और बी पे प्लस ट्वेंटी कूलम था, ऐसे कर ले, आसान रहेगा। ठीक, ठीक है सर। तो यहां से जो फोर्स आएगा वो K Q one into Q two by R square type आ जाएगा। ठीक है, अब क्या किया, सी को इसके साथ टच किया तो सर ए पे जो चार्ज था वो रह जाएगा प्लस टेन, क्यों, आधा चार्ज सी लेके चला गया। सी पे कितना चार्ज आ गया, सर दस। अब सी को बी के साथ टच किया तो सी पे दस था, बी पे बीस था, तो दोनों जुड़ के तीस हो गए और आधा आधा पंद्रह पंद्रह, तो इसका मतलब बी पे कितना चार्ज आ जाएगा भैया, प्लस पंद्रह। ठीक है, ऐसे करना ऐसे और आसान हो जाएगा, मैथ्स में हम लोग खेलते हैं ना गुणा भाग। अब उसने क्या बोला है, अब उसके बाद कहां रखा है, finally place the mid point A और बी के बीच में भैया सी को रख दिया, और सी पे भी कितना है, प्लस पंद्रह। अब कह रहा है भैया नेट फोर्स बता दो, force experience by C, I think अब आप निकाल सकते हो। ठीक है, ध्यान से देखो, ये वाला इसको रिपेल करेगा, ये वाला इसको रिपेल करेगा, बोथ फोर्सेस आर क्या अपोजिट टू ईच अदर। मैं पूरा सॉल्व करा देता हूं सवाल को। ये वाला बंदा इस पर पीछे की तरफ फोर्स लगाएगा, ये वाला बंदा आगे की तरफ फोर्स लगाएगा। चल एक काम करते हैं, वो वाला बंदा कितना फोर्स लगाएगा, सख्खी Q one Q two by R by two का square minus K Q one Q two by R by two का स्क्वायर। ठीक है, आओ सॉल्व करते हैं। देख आर बाई टू के बाहर आ गया, के इंटू पंद्रह चार, आर बाई टू का स्क्वायर दो पर चला गया चार, ठीक, अंदर पंद्रह में से दस गया पांच, मैग्नीट्यूड लिख रहा हूं भाई, ठीक, ये तुम्हारा क्या आ गया एफ टू आ गया। जरा आराम से देख वैल्यू, ठीक, क्या F R square by K की वैल्यू कितनी है चार सौ, सही लिख रहा हूं ना यहां पर मैं, अबे सही लिख रहे हैं, ठीक है, ये ऐसे मत कर, कुछ और लिख ले, के के उसके फॉर्म में आंसर देना ना हमको, तो तू ऐसा समझ के बाई आर स्क्वायर बराबर एफ बटे चार सौ, ठीक, तो ये के बाई आर स्क्वायर की जगह रख दे कितना एफ, हो सकता है आपने किसी दूसरे तरीके से किया हो, जैसा आप करो बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है, एफ बटे चार सौ गुणा पंद्रह गुणा चार गुणा पांच, ठीक है, आओ कैलकुलेशन करते हैं। देख चार से मारा सौ बार, ठीक है, पंद्रह से मारा बीस बार, सॉरी पांच से मारा बीस बार, बीस बार, ठीक है, बीस बार क्यों, बीस पंजे सौ, ठीक है, पंद्रह बटे बीस, पांच से फिर मार तीन बटे चार, पांच से बने, ये तो आंसर आएगा three F by four, B option. सवाल से क्या सीख मिली, क्या सीख मिली, कैलकुलेशन आपकी अच्छी होनी चाहिए, थोड़ी सी भी सिली मिस्टेक करेगा सवाल गलत हो जाएगा। सवाल होने वाला है, एग्जाम में आता है, ऐसे सवालों को बिल्कुल ना छोड़ें, सुकून से पढ़ें, सुकून से करें, चाहे साला तीन मिनट ले ले कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन तुम्हारे सामने ये रहा। ये क्वेश्चन थोड़ा सा jee advanced लेवल का है, ठीक है, jee advanced में भी इस पे सवाल आया था, इस साल भी आया था, ठीक, थोड़ा सा डाटा चेंज करके आया था, लेकिन अच्छा सवाल है, इसको पॉज करें और ये सवाल आपको क्लास नोट्स में जरूर मिल जाएगा, डाटा चेंज करके, मैथ्स उसकी अलग होगी। मैं सवाल पढ़ता हूं, स्फेरिकल सिमेट्रिक चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन ऐसे ऐसे दे रखा है, आर लेस देन आर है, उसने बोला है electric field at point P. अब भरे हुए गोले के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड पूछ रहा है पी पॉइंट पर, ले, ठीक है, पी पॉइंट पर यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड पूछ रहा है, तो आपको याद होगा नॉन यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन जब होता था तो हम लोग गॉसियन सरफेस इस तरीके से बनाया करते थे, गॉस लॉ हम लोग लगाते थे। मैं डायरेक्ट स्टेटमेंट लिख रहा हूं, गॉस लॉ जब हम लिखाएंगे तो हम लिखेंगे sir E dot four pi R square बराबर क्यू इनसाइड बट एप्सिलॉन not. Q inside मतलब अंदर का चार्ज लिखेगा। ये आपको क्लास नोट्स में जरूर देखने के लिए मिल जाएगा इस टाइप के सवाल। मैंने भी माइंड मैप सीरीज में लिया था, या मैंने जितने बच्चे मेरे बैच के पढ़े हुए यहां पर पढ़ रहे हैं उन सबको मैंने क्लास में करा रखा है, सब लोग नोट्स देखिएगा, इस पे बेस्ड आपको सवाल एक नहीं दो तीन जरूर मिल जाएंगे, ठीक है। तो E dot four pi R square by Q inside upon epsilon naught. Q inside upon epsilon naught का मतलब सर क्यू इनसाइड क्या होगा, sir rho into four pi R square into D R का integration from zero to R upon epsilon naught.
इसके पीछे की कहानी I hope आप लोगों ने क्लास में पढ़ी होगी, मैं एक बार शॉर्टकट में एक्सप्लेन कर देता हूं। मुझे चाहिए भैया अंदर में यहां तक का चार्ज, इतना चार्ज चाहिए मुझे, इतना चार्ज। तो इस चार्ज के लिए मैं क्या करूंगा, स्मॉल are दूरी पर एक डी आर थिकनेस की शेल पकड़ेंगे, शेल पे चार्ज निकालो डी क्यू, डी क्यू बराबर rho into dB, rho into dB क्या हो जाएगा four pi r square into d r, rho की वैल्यू पुट कर दो और सॉल्व करके इंटीग्रेट कर दो, खत्म सवाल। जीरो से आर तक इंटीग्रेट करोगे तो आपको जीरो से आर तक का चार्ज मिलेगा, ठीक। वो चार्ज आ गया क्यू इनसाइड बट एप्सिलॉन not, बस इसमें वैल्यू पुट करो, सॉल्व करके आंसर निकाल दो। मैं प्रॉपर तरीके सॉल्व करा देता हूं, मैं बीच में छोड़ूंगा नहीं इस सवाल को। तो आप लिखोगे sir E dot four pi r square, और ये चमत्कारी बात काम मत करिए भाई, four pi r square, four pi r square cancel out करते हैं, सही ये मत करना, काफी बच्चे ये भी कर देते हैं, ये मत करना, ठीक है। तो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, इसके बाद that is equal to rho की वैल्यू कितनी है, स्टाइल मार रहा है रो, परेशान कर रहा है साला, करने दे कोई बात नहीं, आर बटे आर, ठीक है, four pi r square into d r का इंटीग्रेशन जीरो टू आर बटे एप्सिलॉन not. पेशेंस रख, four pi r square equal to देख रो, ठीक है, थ्री बाई फोर, ठीक, four pi r square multiply करता, आर स्क्वायर का integration r cube by three, ठीक, माइनस देख यहां मल्टीप्लाई कर फोर पाई बटे नीचे कैपिटल आर पहले से बैठा हुआ है, r square into small r, r cube, r cube का इंटीग्रेशन are की पावर फोर बाई फोर। देख रहा है विनोद कैलकुलेशन में बिल्कुल कोशिश कर रहा है ये कि बस बच्चा गलत ही कर दे सवाल को, बटे एप्सिलॉन not. कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। ये जो फोर पाई एप्सिलॉन not था ना, ये वाला, ए, ओए, ओए, ठीक है, ठीक, ये फोर पाई आर स्क्वायर जो था मैंने इसको यहां लेके आ गया मैं, दिस इज योर आंसर, ठीक है। अभी रुक जा, तो कैलकुलेशन अच्छी कर लेते हैं। आजा भैया, देख देख, तीन से तीन मारा, चार से चार मारा, ठीक है, ये चार से चार मारा, ये आर स्क्वायर था, दो आर यहां खा गया, दो आर यहां खा गया, ठीक है। तो देख final answer will be rho, pi बाहर आ गया, आर स्क्वायर गया, यहां से आर बचा, आर माइनस, ठीक है, ये पाई बाहर आ गया था, ठीक, ये आर की पावर फोर था, आर की पावर फोर का मतलब क्या हो गया भाई साहब, दो आर कम हो गए, r square by r upon four pi epsilon. ओए पाई से पाई भी तो कट गया, बहुत ही बढ़िया। आंसर इज एक आर और बाहर निकाल लें यहां से, आंसर इज एक आर और जब बाहर निकालेगा, कहां लिखूं, जगह ही ना बच रही है, यहां लिख देता हूं, ठीक। देख एक आर और बाहर निकालेगा, यहीं लिख ले, rho r one minus r by r बटे फोर एप्सिलॉन। कौन सा मैच करा? सी ऑप्शन मैच कर गया। कैलकुलेशन आएगी jee mains के क्वेश्चंस में, इस बार कैलकुलेशन नहीं, इस बार नहीं, हर साल कैलकुलेशन आती है, ठीक है। वो तेरे को लंबे चौड़े टफ सवाल में नहीं फंसाएगा, सिंपल सवालों में, सिंपल सवालों में कैलकुलेशन देके फंसाएगा या फिर सवाल में धोखा देने की कोशिश करेगा, बस वहीं से बचना है। तू बच गया, तेरा jee mains में बहुत इजीली तू 18 से 20 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकता है, बहुत इजीली, ठीक है। और बच्चों ने किया है, करने वालों ने किया है। तो I hope ये क्वेश्चन आपको शायद काफी अच्छा लगा होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन तुम्हारे सामने ये रहा। उसने बोला electric potential is constant within and the surface of each conductor. हाँ यार बात तो सही है, कंडक्टर को तो हम लोग बोला करते थे इक्वी पोटेंशियल सरफेस है, उसके हर पोटेंशियल पर, हर पॉइंट पर पोटेंशियल सेम हुआ करता था। और इक्वी पोटेंशियल सरफेस की खासियत होती थी कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता था वो पोटेंशियल के परपेंडिकुलर होता था, ठीक, सरफेस के परपेंडिकुलर, सरफेस के परपेंडिकुलर होता था। स्टेटमेंट वन is correct. अब चलते हैं स्टेटमेंट टू पर। Electric field just outside a charge conductor is perpendicular to the surface of the conductor at every point. बिल्कुल सही बात है, ये तो प्रॉपर्टी होती है कंडक्टर की। Both statement are correct. Next, चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बेटा ये क्वेश्चन तुम्हारे सामने जो दिखाई तुम्हें दे रहा है, एक सवाल ये है, सवाल इसको स्क्रीन को पॉज करें, अभी ट्राई ना करें, और एक सवाल ये है। इन दोनों सवालों को मैं बोलूँगा दोनों हैं बेशरम सवाल, ठीक है। आपको आपके क्लास नोट्स में मिल जाएँगे, सर ने आपको डेफिनेटली कराया होगा। जो भी किताब आप फॉलो करते हो, चाहे वो एच सी वर्मा हो, चाहे वो कोई सी भी मार्केट की बुक्स हो, सब में आपको ये सवाल मिल जाएगा। इनफैक्ट वहाँ तक जाने की जरूरत नहीं है, आपको क्लास नोट्स में मिल जाएगा। जो बच्चे मुझसे पढ़े हैं उनको भी मैंने सवाल दिया था, एक सवाल मैंने क्लास में कराया था, एक सवाल मैंने आपको होमवर्क दिया था। सेम सवाल तेरा jee mains में आया हुआ है। मैं दोनों सवाल एक्सप्लेन कर देता हूं, ध्यान से सुनना। क्या है कि मैं तुझे बोलूं यहां पर एक चार्ज है प्लस क्यू नॉट और यहां पर एक चार्ज है प्लस क्यू नॉट, दोनों के बीच का सेपरेशन है सपोज ए टू ए। यहां पे मैंने सेंटर पे एक चार्ज रख दिया सपोज क्यू, स्मॉल क्यू, और मैंने बोला इस स्मॉल क्यू को मैंने थोड़ा सा आगे की तरफ डिस्प्लेस किया, थोड़ा सा आगे की तरफ डिस्प्लेस किया तो इसको रिपेल करता है, रिपेल करके पार्टिकल ऐसे ऐसे एसएचएम करता है। फॉर बहुत थोड़े से डिस्प्लेसमेंट में ये पार्टिकल एसएचएम करता है, उस एसएचएम का टाइम पीरियड निकालना आपको क्लास में कराया गया था, ठीक। शॉर्टकट में मैं आपको यहां पे बता देता हूं किस तरह करने कि सपोज मैंने इसको आगे एक्स डिस्प्लेस किया और जैसे ही आप इसको यहां पे रखोगे, ये वाला बंदा आगे फोर्स लगाएगा, ये वाला बंदा पीछे फोर्स लगाएगा, ये प्लस यू इसके करीब आ गया, इसके द्वारा लगने वाला जो फोर्स है वो बड़ा हो जाएगा। तो आप अगर मैं एफ नेट अगर आपसे पूछूं तो आप सीधी बात लिखोगे एफ नेट इक्वल टू, इसकी वजह से फोर्स लिखोगे ए क्यू बाई ये डिस्टेंस ए, ये एक्स, ए प्लस एक्स का होल स्क्वायर, ठीक, इसकी वजह से पीछे आएगा माइनस के Q naught by A minus X का होल स्क्वायर।
क्लियर है? ये एफ नेट आ गया है, आगे की तरफ आई कैप, पीछे की तरफ माइनस आई कैप, इसलिए मैंने इसको इस तरीके से लिख दिया है। नेक्स्ट अगर मैं इसको सॉल्व करूंगा, के क्यू नॉट कॉमन निकल के आ जाएगा, ए माइनस एक्स का square minus A plus X का होल स्क्वायर बटे ए प्लस एक्स का square into A minus X का स्क्वायर। अगर अपन इसको सॉल्व करें तो ये निकल के आएगा K Q naught A square minus B square का फॉर्मूला लगाओगे, A plus B A minus B, plus करोगे कैंसिल आउट हो जाएगा, ये आ जाएगा टू ए और घटाओगे तो ये आ जाएगा माइनस टू एक्स अपॉन नीचे आ जाएगा A square minus X square का होल स्क्वायर। अभी ये एसएचएम नहीं है, लेकिन अगर मैं ऐसा बोलूं if displacement is very very small, x is very very छोटा, इन that case आप इस एक्स स्क्वायर को नेग्लेक्ट कर सकते हो स्क्वायर से, और अगर अपन लोग नेग्लेक्ट कर दें तो आप लिखोगे ये आ जाएगा फोर के क्यू नॉट ए एक्स बटे ए की पावर फोर। ठीक, ए से ए जाएगा तो नीचे रह जाएगा भैया ए क्यू और एक निकल के आ जाएगा यहां पर माइनस। ठीक, तो टाइम पीरियड अगर आपसे पूछा जाएगा तो टाइम पीरियड निकल के आ जाएगा सर एफ बराबर माइनस के एक्स की शक्ल का आ गया तो टी बराबर two pi under root M by K, ये पूरा के जिसकी वैल्यू कितनी होगी फोर के, के की वैल्यू कितनी होती है four one upon four pi epsilon naught into Q naught upon A Q. बाकी आप लोग चीजें देख लीजिएगा। ये टाइम पीरियड हम लोगों ने निकाला था जब चार्ज को हम लोग दोनों चार्ज को ज्वाइन करने वाली लाइन की तरफ डिस्प्लेस करते थे। मान के चलो दूसरे केस में मैं ऐसा बोलूं सेम सवाल में कि सर ये प्लस क्यू नॉट यहां पे रखा हुआ था और एक प्लस क्यू नॉट यहां पे रखा हुआ था और यहां कोई एक नेगेटिव चार्ज हो, उस नेगेटिव चार्ज को मैंने उठा के, सपोज मैंने माइनस क्यू यहां पे लिख दिया है, इसको उठा के यहां डिस्प्लेस किया थोड़ा सा और फिर छोड़ दिया, तो जैसे ही तू इसको ऊपर सपोज वाई डिस्टेंस दूरी पे ले जाके माइनस क्यू डिस्टेंस दूरी पर इसको रेस्ट से छोड़ेगा, ठीक, तो तू बोलेगा कि सर अगर आपको टाइम पीरियड निकालना है तो टाइम पीरियड निकालने का तरीका ये होता है, सबसे पहले मीन पोजीशन निकालो, this is your mean position, उसके बाद पार्टिकल को एक्स या वाई डिस्प्लेस करो, उस पर नेट फोर्स निकालो, और नेट फोर्स अगर माइनस के एक्स की शकल सूरत का आया तो एसएचएम है, वरना एसएचएम नहीं है। ये सवाल आपकी क्लासरूम में मौजूद है, अगर आप इसको सॉल्व करना चाहें, सर ये नेगेटिव है पॉजिटिव, ये इसको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा होगा, ये इसको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा होगा, इसने फोर्स अगर एफ लगाया तो ये भी फोर्स एफ लगाएगा। अगर मैं इसको ऐसे कनेक्ट कर देता हूं, if this angle is theta that we can say that this angle is also theta, इधर एफ है तो इधर हो जाएगा एफ कॉस थीटा और इधर भी हो जाएगा एफ कॉस थीटा, नीचे हो जाएगा एफ साइन थीटा। तो आप बोल सकते हो कि F net will be equal to two F sine theta. Clear है? इन that case आपको बस चुपचाप वैल्यू पुट करनी है, एफ की वैल्यू, एफ की वैल्यू क्या लिखोगे भाई साहब, K Q one Q two by R square, ये डिस्टेंस ए थी, ठीक, आर मतलब ये डिस्टेंस हो गई है, ये ए है ये वाई है, तो ये हो जाएगा under root A square plus Y square का square will become A square plus Y square के अंडर रूट का square, under root cancel out हो जाएगा, इनटू साइन थीटा, और साइन थीटा क्या हो जाएगा भाई साहब, perpendicular upon A square plus Y square का अंडर रूट।
यार ये वायर, उफ, ये वायर, ठीक। अब, अब अगर मैं आपसे एफ नेट पूछूँगा तो आप बोलोगे क्या आएगा, टू के की वैल्यू चिपका दें यहां पर, one upon four pi epsilon naught Q naught into small Q, नीचे आ जाएगा A square plus Y square की पावर थ्री बाई टू। मैं अब बात करूंगा फॉर वेरी स्मॉल ऑसिलेशन, मतलब y is very very less than a, तो नीचे का जो y था उसको नेग्लेक्ट कर देंगे, तो नीचे रह जाएगा फिर से a square की power three by two, that will become a cube into y. अगर यहां वेक्टर लगाऊं तो यहां माइनस लगा सकते हैं, क्योंकि जैसे ही पार्टिकल को मैंने ऊपर डिस्प्लेस किया उस पर नेट फोर्स नीचे की तरफ लगा। वेक्टर आप वेक्टर का फंडा लगा के माइनस अपनी तरफ से लगा दो, तो time period will be equal to T बराबर two pi under root M by, ये गुल्ले के अंदर जो पूरा तामझाम है ये आप वैल्यू पुट कर सकते हो। मैंने शॉर्टकट में भैया दोनों आर्टिकल आपको रिवाइज करा दिए हैं। अब तुम मान लो ये सवाल एग्जाम में आता है, रट के काम नहीं चल, चल याद भी रख ले तो चल जाएगा, चल कोई बात नहीं, तू अगर किसी ने याद रख सकता है तो तू याद रख ले, क्योंकि ये सवाल आ ही रहा है, हर बार आ रहा है, बस एक सवाल नहीं आया कभी, ठीक है। वो ये है कि सर इसका और इसका दोनों के टाइम पीरियड का रेशियो बता दो, ठीक है, वो सवाल बन सकता है कहीं भी, ठीक है, मगर उस केस में उसको दोनों, अ, केसेस में उसको अच्छे से एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि किसमें कैसे चार्जेस हैं, ठीक। तो बहरहाल I hope तूने सवाल दोनों देख लिए होंगे, मैं तुझे एक बार फिर से दिखा देता हूं। देख ये रहा सवाल, two identical positive charge Q are fixed at a distance of two A apart each other, another point charge Q naught with mass M is placed at the mid point between the two fixed charge, small displacement along the line joining the fixed charges, execute SHM, time period बता दो, मतलब ऐसे वाला। Next, two electrons each are fixed at a distance of two D, इस बार ये निगेटिव ये निगेटिव, मतलब यहां पर दे दिया भाई साहब माइनस क्यू और यहां पर भी दे दिया माइनस क्यू, और प्रोटॉन को सेंटर पे रख दिया और थोड़ा सा डिस्प्लेस किया perpendicular to the line joining the two fix charges, इसका मतलब यहां से ऊपर की तरफ डिस्प्लेस किया, नेट फोर्स नीचे की तरफ, ये ऐसे ऐसे क्या करेगा, ये ऑसिलेशन करेगा, खत्म। दोनों सवाल मैंने बता दिए हैं, सुकून से आप लोग इसको जरूर ट्राई करें क्योंकि ये क्वेश्चन बेटा आता रहता है, ठीक है। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाँ, तो एक charge Q place at the corner of a cube as shown in the diagram, उसने बोला फ्लक्स बता दो थ्रू the shaded area. शायद आपको ये बात पता हो कि अगर किसी चार्ज को किसी कोने पे रख देता है क्यूब के, तो सामने वाले फेस से जो फ्लक्स आता था वो होता था Q by twenty four epsilon naught, ठीक है, ठीक है सर, ओके। तो ध्यान से देखो, चार्ज उसने रखा हुआ है यहां पर। अगर मैं आपसे पूछता ना कि यार मुझे ना इस लाल वाले पूरे शेडेड एरिया से बताओ कितना फ्लक्स पास करेगा, तो आप बोलते Q by twenty four epsilon naught. मैं अगर पूछता चलो इस नीले वाले से बताओ कितना पास होगा, आप बोलते Q by twenty four epsilon naught. Clear है, ठीक है। लेकिन वो यहां पर पूरा नहीं पूछ रहा, वो आपसे पूछ रहा केवल ये पीला वाला। तो तुम बोलोगे सर पूरे नीले से कितना था, Q by twenty four epsilon naught, due to symmetricity हम बोल सकते हैं, उससे कितना जाएगा sir, Q by twenty four का आधा फोर्टी एट एप्सिलॉन not.
ठीक, बिल्कुल उसी तरह मैं बोलूं इस पूरे लाल वाले से Q by twenty four epsilon naught, और अगर मैं पूछूं केवल इतने से बताइए शेडेड एरिया जो है ये वाला, तुम बोलोगे सर इसका भी आधा कर दो, मतलब Q by forty eight epsilon naught. ठीक है, तो final answer will be what, तो बोलेगा सर सॉल्व करोगे तो निकल कर आ जाएगा Q by twenty four epsilon naught. खत्म कहानी। ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये रहा, ये भी jee mains में आया हुआ सवाल है, स्टेटमेंट वन स्टेटमेंट टू, आओ चेक कर लेते हैं। उसने बोला an electric dipole is placed at the centre of a hollow sphere. अच्छा होलो स्फीयर है, सेंटर पे रख दिया, ठीक है रख दे। द फ्लक्स बना ही लेते हैं ना डायग्राम, देख ये रहा होलो स्फीयर, यहां पे रख दिया तुमने थोड़ा सा डायपोल, ठीक। उसने बोला है क्या, the flux of the electric field through the sphere is zero but electric field is not zero anywhere in the sphere. बहुत ही प्यारी बात उसने पूछी है। सर देखो अगर मैं बात करूं ना कि सर डायपोल का मतलब है एक माइनस क्यू एक प्लस क्यू, तो गोले के अंदर नेट चार्ज कितना है zero, Q inside zero, flux zero, लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो नहीं होगी। शायद आपको ये बात पता हो कि डायपोल की वजह से कहीं भी इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो नहीं आती थी। किसी जनरल पॉइंट पे जब इलेक्ट्रिक फील्ड निकालते थे वो आता था K Q by R square under root one plus three cos square theta, sorry R square नहीं आर क्यू, मैंने उल्टा बोल दिया, मैं एक बार सारे फॉर्मूले रिवाइज करा देता हूं। सपोज ये डायपोल था, इसके एक्सिस पर आता था two KP by R cube, equatorial पर आता था केपी बाई आर क्यू, किसी जनरल पॉइंट पर आता था KP by R cube under root one plus three cos square theta. तो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि KP by R cube under root one plus three cos square theta जो फॉर्मूला आपको याद होगा वो थीटा की किसी भी वैल्यू के लिए जीरो पॉसिबल है ही नहीं, क्योंकि कॉस स्क्वायर आ गया अंदर, कॉस स्क्वायर आ गया तो हमेशा पॉजिटिव रहेगा। तो इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड डायपोल की वजह से कभी जीरो हो ही नहीं सकती, कहीं पर भी जीरो नहीं हो सकती। तो इसका मतलब यहां पर कहीं पर भी इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो नहीं है, one statement is correct, but flux is zero क्योंकि नेट चार्ज क्या है, जीरो है। आओ स्टेटमेंट टू देखते हैं। If R is the radius of a solid metallic sphere and Q is the total charge on it, ठीक है भाई साहब, okay, the electric field at a point on the spherical surface of radius r is zero, but the electric flux through this quotient surface, sorry, closed spherical surface of radius r is not zero. ठीक है भाई साहब, in the light of the above example सुविधा करेक्ट। वो ये कहना चाह रहा है कि भाई साहब इस बार गोले पे हमने एक काम किया कि अंदर प्लस क्यू चार्ज रख दिया। देख लो भाई स्टेटमेंट टू में ये कहना चाह रहा है, नहीं अंदर प्लस क्यू चार्ज नहीं रखा, वो ये कहना चाह रहा है इस पे प्लस क्यू चार्ज है, मेटालिक स्फीयर है, रेडियस आर है, प्लस क्यू चार्ज है। अब बताओ अंदर क्या होगा, तो अंदर तो इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो ही होगी ना, देख ले पढ़ ले यहां पर, टोटल चार्ज होने electric field at any point on the spherical surface of R less than R. सारा गेम उसने यहां खेल दिया इस जगह पे, ठीक है। अंदर कोई सा भी जो है, कौन सा भी तो स्फेरिकल सरफेस पकड़ ले अपने मन से, ये वाला ठीक है, तो वहाँ पर क्या मिलेगा तुम्हें, इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो मिलेगी, बिल्कुल मिलेगी, but the electric flux passing through this close spherical surface of radius R is not zero. भैया ये गलत हो गया, स्टेटमेंट टू गलत हो गया। क्यों? क्योंकि इसके अंदर तो कोई चार्ज है नहीं, मेटल है, मेटल में सारा का सारा चार्ज कहाँ चला जाता है, सरफेस पे चला जाता है, सारा का सारा चार्ज सरफेस पे चला गया भैया, ठीक। अंदर कोई चार्ज है नहीं, तो अंदर कोई गॉसियन सरफेस तू बनाएगा आर लेस देन आर के लिए, तो अंदर कोई चार्ज मिलना नहीं है। इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड भी जीरो, फ्लक्स भी जीरो। ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, फॉल्स। तो आंसर क्या है इसका? हाँ यही आंसर है, statement one is true, statement two is false. बहुत अच्छा सवाल था बेटा, मैं एक बार फिर से एक्सप्लेन कर देता हूं। देख, पहला सवाल था ये, दूसरा सवाल था ये, स्टेटमेंट मतलब अगर मैं एक गॉसियन सरफेस बनाऊं हरा वाला, मैं पूछूं बताओ, ठीक है, ये हरा वाला, ठीक, बताओ हरे वाले पर यहां पर अगर मैं तुमसे इलेक्ट्रिक फील्ड पूछता इस जगह पर, तो आप सब जगह जीरो बोलते, क्योंकि सॉलिड मेटल है, मेटल, मेटल मतलब कंडक्टर, कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होती है, और इसके अंदर चार्ज भी नहीं है तो फ्लक्स भी जीरो हो गया। इस केस में फ्लक्स जीरो है, ठीक है, क्योंकि क्यू क्यू नेट जीरो आ चुका है यहां पर, लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो नहीं है, ठीक है। चलो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला स्टेटमेंट तुम्हारे सामने ये रहा। भैया कितना सिंपल सवाल है, देख रहा तू सवाल देख ले, फॉर्मूला भी सवाल है, ठीक, क्लास में कराया हुआ सवाल था, मंजिल सीरीज में मैंने सवाल कराया था इस टाइप का। Find the electric field at point P, ठीक है भाई साहब, as shown in the diagram on a perpendicular bisector. अब उसने बोला distance of a point P इतना, इस जगह पर इलेक्ट्रिक फील्ड पूछ रहा है। शायद आपको याद हो इलेक्ट्रिक फील्ड के दो कंपोनेंट आते थे, एक आता था इधर पैरेलल वाला और एक आता था इधर परपेंडिकुलर वाला, ठीक, इधर आता था ई परपेंडिकुलर, इधर आता था ई पैरेलल, ठीक, क्योंकि थीटा वन बराबर थीटा टू है, ठीक, तो इसका मतलब इसकी वैल्यू तो हो जाएगी भाई साहब जीरो। आपको फॉर्मूला याद होगा, ई पैरेलल आता था K lambda by R cos theta one minus cos theta two. अब ई नेट जो मैं लिखूंगा सीधा ई नेट लिख सकता हूं, that is equal to E perpendicular, जिसकी वैल्यू होगी K lambda by R into sine theta one plus sine theta two. खत्म सवाल। Put the value, get the answer. क्या बोला उसने इसके बाद? उसने बोला है कि इसकी लेंथ भी एल है, तो भैया मुझे थीटा निकालना पड़ेगा। ये वाली लेंथ कितनी हो जाएगी सर? ये लेंथ हो जाएगी एल बाई टू, और ये लेंथ कितनी है L root three by two. अगर मैं यहां पे टेन थीटा लगाऊं, टेन थीटा बराबर this upon this, this upon this, L by two upon L root three by two, तो tan theta equal to one by root three. इसका मतलब थीटा की वैल्यू मेरे भाई आ जाएगी थर्टी डिग्री, और जैसे थीटा की वैल्यू थर्टी डिग्री में है वैल्यू पुट करूंगा, ये निकल के आ जाएगा K lambda by L root three by two, sine thirty is half, half plus half बराबर वन, तो आंसर आ जाएगा टू के। अच्छा लैम्डा तो बात कर ही नहीं रहा, कोई बात नहीं, two K lambda by L root three. अब लैम्डा क्या होता है? चार्ज पर यूनिट लेंथ। तो लैम्डा की वैल्यू अगर मैं पुट करूंगा तो निकल के आ जाएगा टू के, के की भी वैल्यू पुट कर देते हैं आराम से, one upon four pi epsilon naught, lambda is Q by L और नीचे है भैया एल रूट थ्री।
ये है आपका आंसर भैया, चेक करके देख ले, one upon two root three pi epsilon और नीचे L square, C option is correct. Simple सा सवाल है, फॉर्मूला बेस्ड सवाल है, सोच, ठीक है, सिंपल सवाल है, फॉर्मूला बेस्ड सवाल है, सोच, कितना आसान सवाल है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं बेटा, चलो बढ़े आगे। Next question, a certain charge Q को डिवाइड किया दो टुकड़ों में, एक टुकड़े का चार्ज है स्मॉल क्यू, दूसरे का क्यू माइनस क्यू, होगा ही, जाहिर सी बात है। How should the charge capital Q and small Q be divided so that दोनों को सर्टेन डिस्टेंस रुकने पर दोनों maximum electrostatic force repulsion experience करे। अबे वही सवाल है जो थोड़ी देर पहले किया था, दोनों चार्जेस को बराबर बराबर टुकड़ों में बांट दे, ठीक है, तो जब हमें फोर्स मिला तो मैक्सिमम किया था। अभी थोड़ी देर पहले सवाल किया था, मैंने बोला था तुझे ये सवाल भी आता है, वो 2022 में आया था jee mains में, ये 2021 में आया, ठीक। तो करना क्या है सर, बेसिकली इसको आधे आधे पार्ट में बांट दो, that is equal to Q by two, that means Q बराबर क्यू बाई टू, जैसी वैल्यू पुट करेगा तो क्यू बराबर टू क्यू, खत्म सवाल, सिंपल एकदम। समझ में आ रही बात? ओके, यहां से भी तू कर सकता है, अगर तू इसको भी क्यू बाई टू के बराबर करेगा तो ये उधर जाएगा इधर जाएगा, तो भी स्मॉल क्यू बराबर क्यू बाई टू ही आएगा, दैट मींस कैपिटल क्यू बराबर टू क्यू के बराबर हो जाएगा। देख रहे हैं ना, ये सवाल गलत मत करना इस टाइप के, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन तुम्हारे सामने ये रहा। A vertical electric field of magnitude just prevent a water droplet of mass m from falling. अच्छा, मतलब जो बूंद है वो हवा में अटकी हुई है, ठीक, और वो कहना चाह रहा है बस मैं चार्ज बताते कितना होगा। तो कितना लल्लू सवाल है, ये भी क्लास रूम में सवाल कराया हुआ सवाल है, आपको मिल जाएगा कहीं ना कहीं सवाल कि एक वाटर ड्रॉप है हवा में रुकी हुई है, हवा में रुकी हुई का मतलब उस पर नीचे की तरफ कौन सा फोर्स लग रहा होगा भाई साहब, एमजी, और एमजी को किसने बैलेंस किया होगा, क्यू इंटू ई ने। खत्म सवाल। उसने पूछा क्या है, वैल्यू ऑफ द चार्ज बता दो, इसका मतलब क्यू ई बराबर M G, that means Q into electric field की वैल्यू कितनी है भाई साहब। अरे यार ये मैं क्यों बताऊं यार, मैं इस सवाल को यहीं पे छोड़ रहा हूं, इसके बाद आप वैल्यू पुट कीजिएगा, सॉल्व करके आंसर निकाल लीजिएगा, खत्म सवाल। बात समझ में आ रही है? आप इसकी वैल्यू पुट कीजिएगा, शायद ये jee mains 2021 का है, 23 का नहीं है, ठीक है, क्योंकि 21 और 22 के क्वेश्चन लिए थे मैंने, हो सकता है 23 में भी आ गया हो, ठीक। तो Q बराबर M G by E, put the value, get the answer, calculation है, आपको करना है, ठीक है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, ये देख फिर से सेम सवाल, ठीक। मंजिल सीरीज में मैंने ये सवाल कराया था आप लोगों को, आप वहां पे नोट चेक कर लीजिएगा कि उसने बोला है कि भाई साहब 120 डिग्री ऐसे बेंड कर दिया है सर्कुलर आर्क में, तो इलेक्ट्रिक फील्ड बता दो कितनी होगी। तो यार यहां पर हम लोगों ने देखा था जो इलेक्ट्रिक फील्ड आती है, अगर ये पॉजिटिव है तो इस तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी, और इलेक्ट्रिक फील्ड की जो वैल्यू होती थी वो होती थी two K lambda by R into sine theta by two, क्योंकि पीछे की तरफ आ रही है तो मैं लिखूंगा minus I cap. Just put the value two into K की वैल्यू कितनी होगी भाई साहब, four pi epsilon naught. Lambda क्या होगा, लैम्डा होगा charge per unit length. Total charge कितना है भाई साहब इस पे, क्यू बटे टोटल लेंथ कितनी है सर, ये जो लेंथ है ये एंगल 120 डिग्री है, अगर ये 360 डिग्री होता तो टोटल लेंथ 2 पाई आर हो जाती। अब ये 360 का 1/3 है तो 2 पाई आर का ही 1/3 हो जाएगा, तो सीधा तो लिख सकता है 2 पाई आर by three, ठीक। यहां से ये तूने लैम्डा लिख लिया into sine theta by two. Check करके बताओ थीटा की वैल्यू 120 है, साइन थीटा कितना हो जाएगा भाई साहब, रूट थ्री बाई टू। खत्म सवाल, क्लियर है? ओके। अच्छा एक बात, एक मिनट, एक मिनट, ये चार्ज ना माइनस क्यू है, है ना, तो इसका मतलब जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी ना मेरे भाई, वो इलेक्ट्रिक फील्ड आगे की तरफ होगी। सर आप भी गलती कर रहे हो, अब मुझे रटे थोड़ी ना सवाल है। हाँ मगर ये है, मैं इस बात का जरूर ध्यान देता हूँ, लास्ट में जरूर चेक कर लेता हूँ, प्लस आई के माइनस आई के का गेम खेल रहा है तो भैया देख लो कौन सा आंसर यहाँ पे मैचिंग मैचिंग है। खैर मेरे हिसाब से अब इसके बाद तू कर सकता है सवाल, करिए भाई कितना आ रहा है भाई, ए, दो दूनी चार चौक सोलह, ऊपर जाएगा थ्री, ए, दो से दो कट गया तो नीचे, अबे कहां गया, चार दूनी आठ, ये दो से दो कट गया, नीचे आएगा आठ और ऊपर चला root three by eight, three root three by eight, three root three by eight, ठीक है। और pi into pi, pi square, इसमें पाई स्क्वायर नहीं है, कैंसिल आउट हो गया, ठीक है, ये भी गलत हो गया और ये कैंसिल है तो ये गलत है, बी ऑप्शन इज करेक्ट, खत्म। और सुन, अगर तेरे पास एग्जाम ना हो, एग्जाम में वक्त ना हो ना, तो भी तू बी टिक कर सकता है। सोच कैसे, बी और डी एक जैसे हैं, दोनों एक दूसरे के भाई हैं, ठीक है, बस उनमें अंतर है डायरेक्शन का। तो एग्जामिनर की साइकोलॉजी समझ, एग्जामिनर ये चाहेगा कि कहीं ना कहीं तू प्लस माइनस की गलती कर दे, चार्ज नेगेटिव है, इलेक्ट्रिक फील्ड आगे आएगी, आई कैप आएगी, B option, B option is correct, बढ़ जा आगे, ठीक है। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन तेरे सामने ये रहा, uniform charge disc of radius R having the charge density sigma is placed on the XY plane with the centre at the origin. अच्छा, find the electric field intensity along the z axis at a distance z from the origin. भैया कितना लल्लू सवाल है, तू देख रहा है, उसने बोला डिस्क यहां पे रखी हुई है और इस जगह पे बता दो इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी होगी। ये सब चीजें छोड़, डिस्क में मुझे उम्मीद है तुझे फॉर्मूला याद होगा। अगर एक्स डिस्टेंस दूरी पर यहां पर हम लोग जब इलेक्ट्रिक फील्ड पूछा करते थे डिस्क की वजह से, तो शायद आपको फॉर्मूला याद हो, if this angle is theta और ये रेडियस आर, तो यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड हुआ करती थी ई बराबर sigma by two epsilon naught one minus, ठीक है, कॉस थीटा वाला टर्म आता था, मैं डायरेक्ट लिख देता हूं x upon x square r square plus x square का अंडर रूट। ये हम लोगों ने इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला याद किया था डिस्क के लिए, समझ में आ रही है बात? ठीक, बस यहां पर इसको लिटा दिया तो एक्स की जगह कौन आ जाएगा, जेड आ जाएगा। चेक करके देख ले कौन सा आंसर मैच करेगा। भैया ए ऑप्शन इज करेक्ट, खत्म सवाल। यार तू देख रहा है ना एक चीज, सारे majority of the question JEE Mains के फॉर्मूला बेस आते हैं, जस्ट फॉर्मूला याद होना चाहिए। अब तुझे ये भी, अब ये कैसे आया वो इंपॉर्टेंट नहीं है, समझ आ रही बात, ये आया और इसकी वैल्यू क्या है ये इंपॉर्टेंट। और अगर तू फिर भी भूल गया, मान ले सवाल एग्जाम में समझ फॉर्मूला ही भूल गया, तब भी नहीं छोड़ना है। क्यों नहीं छोड़ना है? ये तुझे पता होगा कि डिस्क अगर बहुत बड़ी हो, डिस्क अगर बहुत बड़ी हो तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू आती थी वो सिग्मा बाई टू एप्सिलॉन आती थी। तो तू चेक करके देख ले भाई, सिग्मा बाई टू एप्सिलॉन, साला इसमें तो ना जा रही है, ये तो उल्टा पुल्टा है, वैसे ही गलत हो गया, या तो ये या फिर ये, समझ में आ रही बात? तो तू अब चेक करके देख ले, z की वैल्यू एक काम कर बहुत जीरो के बराबर रख दे। अगर तूने z की वैल्यू टेंडिंग टू जीरो कर दी तो डिस्क तुझे बहुत बड़ी दिखाई देने लगेगी। तो z की वैल्यू जीरो रख के भी तू चेक कर सकता है, ठीक, वहां से भी तू देख सकता है ये भी गलत हो गया, जैसे z की वैल्यू जीरो जाएगी ये भी नहीं पड़ जाएगा, बचा कौन सा, ये वाला और ये वाला, ठीक। और फॉर्मूला अगर उसके बाद हल्का सा भी क्लिक कर गया हो, अरे सब वन माइनस समथिंग आता था वहां पर, क्योंकि जब इलेक्ट्रिक पोटेंशियल हम लोग दो किसी दो पॉइंट के बीच का निकालते थे पोटेंशियल डिफरेंस, तो वहां भी हम लोगों ने ऐसा ही फॉर्मूला देखा था। इसका मतलब सर ये तो गलत हो गया, खत्म सवाल यही आने वाला है। मतलब रास्ते बहुत सारे हैं, अगर तू फॉर्मूला बच गया तो ठीक है, फॉर्मूला भूल गया तो फिर भी वापस आने के बहुत सारे रास्ते हैं, बस फाइट करो, ठीक है ना, लड़ते रहो बेटा, टिके रहो, दैट इज मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन तुम्हारे सामने ही रहा। Two particle A B having the charge plus 20 coulomb and minus 5 coulomb respectively are held fixed at the separation of 5 centimetre, ठीक है। उसने बोला किस जगह पे तीसरा चार्ज रख दे कि उस पे नेट इलेक्ट्रिक फोर्स लगे ही नहीं। याद करो इसका स्टेटमेंट क्या था, छोरा छोरी के बीच में नहीं आना है और कम मैग्नीट्यूड वाले के पास रखना है। इसका मतलब छोरा छोरी मतलब पॉजिटिव नेगेटिव के बीच में नहीं आना है, इसका मतलब कहीं यहां पे रखना है, ठीक। अगर तू यहां पे रखेगा एक्स डिस्टेंस दूरी पर, तो वही आपसे पूछा गया है, तो बता दे भैया क्या इसने ये पूछा कि कहां पे रखोगे कि नेट फोर्स जीरो आ जाए। तो अगर तूने क्यू चार्ज को सपोज यहां पे रख दिया, इसकी वजह से जो फोर्स लगेगा वो लगेगा K Q one Q two by पांच प्लस एक्स का होल स्क्वायर। इसकी वजह से जो फोर्स लगेगा K Q one Q two by X square, और दोनों कर दो बराबर। मैंने मैग्नीट्यूड बराबर किया है, मैग्नीट्यूड बराबर किया है, समझ में आ रही बात, क्योंकि डायरेक्शन मैंने ऑलरेडी कंसीडर कर ली है, ठीक है, डायरेक्शन मैंने ऑलरेडी कंसीडर कर ली है। सपोज ये चार्ज पॉजिटिव होता तो ये प्लस ये प्लस ये इसको रिपेल करता, ये माइनस ये पॉजिटिव ये इसको अट्रैक्ट करता, तो दोनों डायरेक्शन अपोजिट होती, तो मैंने फोर्स का मैग्नीट्यूड बराबर कर दिया बस। इसके बाद आप सॉल्व कर ही सकते हो, के से के गया, यूनिट कन्वर्जन की आवश्यकता नहीं, इससे ये गया, ये चार बार गया, अंडर रूट ले ले, चार का अंडर रूट दो, पांच प्लस एक्स बराबर वन अपॉन एक्स, सॉल्व कर, टू एक्स बराबर, सॉरी ये पांच है, ठीक है, टू एक्स बराबर पांच प्लस एक्स, ठीक है, तो एक्स बराबर पांच, सब कुछ सेंटीमीटर चल रहा है, आंसर इज फाइव, तो five centimetre from the minus on the right side, खत्म सवाल। जिनको ये भी पता होता है ना राइट साइड लेफ्ट साइड, वो भी देख के टिक कर देंगे, क्यों निगेटिव के उस तरफ जाना है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, क्या कहना चाह रहा है, two coaxial ring each of radius a having the charge plus Q and minus Q respectively are separated by a distance potential difference between the centre of the two rings. उसने बोला एक रिंग यहां पर है नीला वाला भैया और एक रिंग है यहां पर गुलाबी वाला, सॉरी गलत कलर हो गया, गुलाबी वाला। ये पॉइंट ए, ये पॉइंट बी। उसने पूछा ए और बी के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस बताओ। बात समझ में आ रही है? ए और बी के बीच का क्या बताओ भाई साहब, पोटेंशियल डिफरेंस बताओ। इस पे चार्ज है क्यू, इसकी रेडियस है ए, इस पे चार्ज है माइनस क्यू और इसकी रेडियस बी, ए है, और आपसे पूछा इनके बीच का सेपरेशन है सपोज एस, आपसे पूछा पोटेंशियल डिफरेंस बताओ। ये क्वेश्चन मैंने क्लास में करवा रखा है। बस एक बात बताऊं, सारे क्वेश्चन करा रखे हैं क्लास में, जितने भी यहाँ पे प्रयास 2.0 वाले देख रहे हो ना, नालायक हो, जो भी तुम लोग निपटा के आए हो पेपर, ठीक है, एक बार क्लास नोट खोल के देखना, सारे क्वेश्चन आपको क्लास में करा रखे, ऑलमोस्ट आपको 90% से ज्यादा क्वेश्चन आपको क्लास में देखने के लिए मिल जाएंगे, ठीक है। बस आप क्लास नोट्स को अच्छे से देख लो, ठीक। वहां मैंने कराया था, मैंने ये भी बोला था कि यार क्या कहां गलती हो जाती है। मैंने कहा देख यहां पर बच्चा क्या करता है, ए पे पोटेंशियल जब निकालता है ना तो एक रिंग की वजह से निकाल देता है, जबकि कायदे में अगर मैं ए पर पोटेंशियल पूछूंगा तो ए पर पोटेंशियल एक तो आएगा खुद की वजह से K Q by R square, और एक आएगा इसकी वजह से K Q by A square plus S square का अंडर। हमारी बात, क्योंकि इस, ये वाला जो पॉइंट है, ये पो-, ये इस, ये इसका सारा का सारा चार्ज जो है under root A square plus X square दूरी पर है। उसी प्रकार अगर मैं पोटेंशियल एट बी पूछूंगा तो आप बोलोगे सर खुद, खुद की वजह से कितना होगा सर के क्यू बाई, अब यार ए स्क्वायर नहीं है, सॉरी K Q by A, K Q by R होता है ना, खुद की वजह से कितना होगा sir minus K Q by A, और इसकी वजह से कितना होगा plus K Q by A square plus S square का अंडर रूट। आप डिफरेंस निकालना चाहते हो, दोनों को घटा दो, जैसे ही दोनों को घटाओगे V A minus V B आप करोगे, ठीक, इसमें से घटाओगे तो जुड़ जाएगा टू के क्यू बाई ए, के की वैल्यू पुट कर दे four pi epsilon naught Q by A, ठीक, तो ये आ जाएगा minus two K Q by A की जगह क्या आ जाएगा भाई साहब A square plus S square का अंडर रूट। ये है भाई साहब आंसर, ठीक है। कुछ गलती कर रहा हूं क्या? ये कहां से आ गया तू, है? तू तो स्मॉल ए होगा। अब भैया मैच करा लो यार, इतना क्यों जा रहा हूं मैं, सुनना एक मिनट, सिंपल लगते हैं ना, कॉमन वो नहीं से निकाल लेते हैं ना। देख यहां से K Q two K Q by A, इसमें से घटा minus two K Q by A square plus S square, सीधा रख यार, ये बेटर है। अब आंसर देख कर ले, टू के क्यू बाई ए कॉमन निकाल ले तो आंसर देख ले भाई साहब क्या आएगा, डी ऑप्शन इज करेक्ट, ठीक है। ये यहां गलती हो गई, ये प्लस नहीं आ सकता, ये प्लस नहीं आ सकता, ये भी गलत, ये भी गलत। सिंपल सा सवाल है, क्लास नोट्स का कराया हुआ सवाल, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं भाई साहब, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, ये भी बड़ा अच्छा सवाल है भाई साहब, ठीक है। क्या उन्हें वाला इनकरेक्ट स्टेटमेंट बता दो, jee main इक्कीस में आया था, ठीक है सर आ जाओ। उन्हें बोला था electric line of force entering into the Gaussian surface provide negative flux. हाँ यार, अगर सपोज किसी गॉसियन सरफेस के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन आ रही है तो इसका मतलब अंदर चार्ज रखा हुआ है, कैसा? निगेटिव चार्ज। क्यों? फ्लक्स बराबर Q inside upon epsilon naught. Next, या निगेटिव चार्ज की बेस से जो इलेक्ट्रिक फील्ड आती है वो इनसाइड होती है ना। B, charge Q is placed at the centre of the cube, centre of the cube पर रख दिया है, flux through the all the faces will be same, correct.
सेंटर पे रखते हैं अगर, पूरे क्यूब से फ्लक्स जाता है क्यू बाई एप्सिलॉन not, एक, एक फेस से जाता है Q by six epsilon naught, ठीक है, क्यू बाई सिक्स एक से जाता है तो छह फेस से क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट आ जाता है। सी स्टेटमेंट, in a uniform electric field net flux through the Gaussian surface will be, क्या बोला, contain no net charge is zero, correct, बिल्कुल सही बात है। उसने बोला अगर यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, सपोज मैं यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड बना दूं और एक मैंने वहां पर सपोज कोई भी गॉसियन सरफेस बना दिया, तो तू बोलेगा सर जितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन उतनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन गई, जितनी आई उतनी गई, क्योंकि यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक। तो इसका मतलब आने वाला फ्लक्स बराबर जाने वाला फ्लक्स, तो नेट फ्लक्स हो गया जीरो, क्यू इनसाइड क्या हो जाएगा zero. When electric field is parallel to the Gaussian surface, it provide a finite non-zero flux. ये गलत हो गया, क्योंकि अगर कोई सपोज मैं मान के चलूं ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन है और ये गॉसियन सरफेस का एक हिस्सा है, मैं इसको ऐसे रख दूं कि इसमें छुअन छुआई हो रही है, ठीक, पैरेलल टू द सरफेस है ये, छुअन छुआई हो रही है, तो इन that case मैं ये यहां पर हम लोग ये बोल सकते हैं कि सर यहां पर फ्लक्स नहीं आएगा, फ्लक्स तभी आता है जब आर पार होता था, एक तरफ से घुसे या दूसरी तरफ से बाहर निकले, एक तरफ से एंटर दूसरी तरफ से एक्सिट, तो यहां फ्लक्स नहीं आएगा, तो answer will be D option is your correct answer. देख रहा है, बेसिक चीज पूछ रहा है, बेसिक चीज, ठीक है। चलो और देख लेते हैं सवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन तुम्हारे सामने ये रहा, ये भी मैंने क्लास में कराया हुआ सवाल था, सेम सवाल क्लास में करवाया था, इस टाइप का देखने, इस टाइप का देखने के लिए आपको जरूर मिल जाएगा। A solid metal sphere of radius R having the charge Q enclosed inside the concentric sphere shell of inner radius A and outer radius B. अब उसने बोला है approximate variation of electric field बता दो कैसे कैसे होगा। क्लास में करा हुआ ये सवाल है, वो ये कहना चाहता है कि ये जो है अंदर एक सॉलिड गोला है मेटल वाला, उस पे चार्ज है क्यू, तो जो भी चार्ज क्यू होगा भाई उसके तो आ जाएगा सरफेस पे, क्योंकि मेटल है। तो अंदर कैपिटल आर तक मैं अगर बोलूं आर लेस देन आर के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड तो हो जाएगी जीरो। अब ये प्लस क्यू आ गया तो भैया सामने इंड्यूस हो जाएगा minus Q, minus Q induce हो जाएगा, तो इलेक्ट्रिक फील्ड कुछ ऐसी देखने के लिए यहां पर अब मिलेगी लाइक दिस, ठीक, ठीक है सर। अब जहां जहां मटेरियल भरा होता है electrostatics में वहां वहां भैया इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती है, जीरो। तो ये जो पोर्शन हरा वाला मैंने बनाया है यहां पर फिर से इलेक्ट्रिक फील्ड तेरी जीरो हो जाएगी इस जगह पर, ठीक। तो इसका मतलब आर जो है किससे, ए से ज्यादा, बी से कम, ए से ज्यादा पर फिर से इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो जाएगी। और आउटसाइड अब ये माइनस है तो बाहर आ जाएगा प्लस, तो जैसे ही आप बाहर जाओगे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन कुछ बाहर की तरफ इस तरीके से आप बनाओगे परपेंडिकुलरली, और बाहर जाने पे वो डिक्रीज होती चली जाएगी मैग्नीट्यूड इलेक्ट्रिक फील्ड। तो अब बेस्ट आंसर देखते हैं। पहला, ये वाले भाई साहब ये कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं कि ध्यान से देखना, मुझे चार ऑप्शन फाइंड आउट करना, ये तो वैसे गलत हो गया क्योंकि आर से कम पे ये इलेक्ट्रिक फील्ड दिखा रहा है, कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होती है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, ये तो कह रहा है भैया ए और बी, समझ रहे हो बात यहां पर सर, ये तो कह रहा है आर और ए के बीच में भी इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है। अरे भैया आर और ए के बीच में यहां पे तो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी ना, पॉजिटिव निगेटिव इस टाइप से इलेक्ट्रिक फील्ड होगी ऐसे।
इस तरीके से इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, ठीक। तो दैट मींस ये भी आपका क्या हो गया, गलत हो गया। बचा कौन सा, ए और बी। अब चेक करो इसमें और इसमें अंतर क्या है। ए और बी के बीच में यहां इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है और यहां इलेक्ट्रिक फील्ड नॉन जीरो है। तो चेक करके बताओ ए और बी के बीच में कौन है। ए और बी के बीच में ये हरा वाला गोला है, हरा, हरा वाला गोला। तो यहां पे तो भाई मेटल है भाई, ये तो मेटल के अंदर तो इलेक्ट्रिक फील्ड वैसे ही जीरो होती है, तो क्यों इस तरह की नौटंकी पाल रहा है? तो इसका मतलब answer will be A option, ठीक है। जितने भी प्रयास टू पॉइंट के बच्चे हैं, नोट्स खोल के देखना, सवाल मैंने करा रखा है, इलेक्ट्रिक फील्ड का ग्राफ, फंक्शन, किस जगह पर इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी होती है, सब आपको निकलवा रखा है, जरूर उसको एक बार जरूर देखें, ठीक है। आप देख रहे हो कि majority of the question class से ही आ रहे हैं। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन तुम्हारे सामने ये है, a cube is placed inside the electric field E बराबर 150 pi y square j cap. The side of a cube is 0.5 meter and placed in the electric field shown in the given diagram. The charge inside the, अब यार ये कहना चाहिए इलेक्ट्रिक फील्ड इतना दे दिया है तो बता दो कितना चार्ज इसके अंदर होगा। देखिए जाहिर सी बात लगाना गॉस लॉ ही है, ठीक। तो अगर मैं ऐसा बोलूं इस जगह पे इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी होगी, जीरो, क्योंकि वाई एक्सिस ऊपर की तरफ है, ये तेरा एक्स जेड प्लेन है, ठीक। सारी की सारी इलेक्ट्रिक फील्ड किधर है सर, ऊपर की तरफ ऐसे ही। इसका मतलब केवल इस फेस से ही फ्लक्स आएगा। तो मैं अगर फ्लक्स आउट लिखूं तो आप लिखोगे सर 150, इन सारी जगह पर y की वैल्यू कितनी है, इस क्यूब की लेंथ के बराबर, मान के चल लेंथ है a, electric field into area, flux बराबर electric field into area. Electric field कैसे लिखी, y की वैल्यू मैंने a पुट कर दी, ठीक। फ्लक्स इन कितना है, जीरो, नेट फ्लक्स कितना आ गया, घटा दे 150 इंटू ए की पावर 4, ठीक। This is equal to Q inside बटे एप्सिलॉन, ठीक। पॉजिटिव चार्ज होगा अंदर, जाहिर सी बात है, ठीक है। इसका मतलब अच्छा नेगेटिव तो दिया ही नहीं है, सब जगह पॉजिटिव दे रखा है, ठीक। तो पॉजिटिव चार्ज होगा। अब यहां से क्यू इनसाइड निकाल ले, बस वैल्यू पुट करनी है, क्या लिखेगा, क्यू इनसाइड बराबर 150 इंटू ए की पावर 4, ए कितना है, हाफ मीटर, तो ए की पावर 4 कितना हो जाएगा, हाफ की वन बाई फोर, हाफ का स्क्वायर कितना होता है वन बाई फोर, इसका मतलब 16 इंटू एप्सिलॉन नॉट। बस भैया इसको सॉल्व कर लेना, सॉल्व करके जो भी तेरा आंसर आएगा वो आप देख लीजिएगा 8.3। देख वो खुद कहना चाह रहा है कि आप ना केवल पावर निकालो, ठीक है, तो तू पावर भी खेल सकता है यहाँ पर। एप्सिलॉन नॉट क्या होगा, eight point eight five into ten to minus twelve, ठीक। ये अप्रोक्सीमेटली कितना हो जाएगा, ये 10 के आसपास हो गया, देसी भाषा में समझ ले 10 के आसपास हो गया, तो that is approximately equal to 8 point something into ten to की पावर माइनस इलेवन। कैसे लिख दिया देख, ऐसे लिखा देख, एप्सिलॉन नॉट में माइनस ट्वेल्व आता था और ये जो वैल्यू है ये 10 के बराबर हो गई है, ठीक। तो यहां आता था 8 पॉइंट समथिंग, है ना, ten to minus twelve into ten, यहां से जो 10 आ गया तो वो माइनस इलेवन कर देगा, तो ऐसे भी कर सकता है तू, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। अरे सवाल ही खत्म नहीं हो रहे यार, सवाल ही सवाल धनाधन चल रहे हैं, ठीक है। अगला question, what is the magnitude of electric field at point O shown in the diagram, each side of its length L perpendicular to each other. ध्यान से इसको देख, हमसे पूछा गया है इस जगह पे इलेक्ट्रिक फील्ड बताओ, ध्यान से देखो, ठीक सर। देखो सर ये और ये, इनकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी। सर ये क्यू है, ये टू क्यू है, तो टू क्यू का अगर क्यू रख दूं, ठीक है, तो एक तरह से वो उसको खा जाएगा। खा जाएगा मतलब इस क्यू की और इसके क्यू की जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी कैंसिल आउट हो जाएगी। तो आप चाहो तो ऐसा लिख सकते हो दिस पॉइंट इज ओ, तो यहां पर रख दे बस तू एक प्लस क्यू, ठीक, इसका इसका काम खत्म। नेक्स्ट सर यहां पर है माइनस क्यू और जस्ट अपोजिट यहां पर भी है माइनस क्यू, ये माइनस क्यू माइनस क्यू एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे, खत्म, ठीक है सर। सर यहां है प्लस टू क्यू, यहां है क्यू, इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड इधर, इसकी वजह से इधर, ये और ये भी कैंसिल आउट करेंगे, तो तू मान सकता है कि यहां पर अगर एक प्लस क्यू चार्ज रख दे तो भी कंडीशन तेरी सेम रहेगी, ठीक है सर। बिल्कुल उसी प्रकार ये टू क्यू ये क्यू, तो इसका मतलब जस्ट यहां पे तू मान सकता है कि यहां पर एक चार्ज प्लस क्यू रखा हुआ है। अब तुझे ऊपर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है। इसके बाद का काम बेटा तेरा है, मेरा नहीं है, ठीक है। मैं डिस्टेंसेस भी बता देता हूं, देख ये वाली डिस्टेंस एल है अगर, तो ये डिस्टेंस भी एल है और ये डिस्टेंस है एल रूट टू। साफ साफ दिख रहा है ये डिस्टेंस कितनी है भाई साहब, एल रूट टू। इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड अगर मैं इधर ई बोलूं, इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड इधर ई बोले, तो इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड इधर हो जाएगी, और कितनी हो जाएगी पता है, K Q by R square, L root two दे रखा है, ई बाई टू हो जाएगी। अब यार इतना बता दिया, अब तो खुद ही कर लेना इसके बाद, ठीक। ये ई ई का इधर ई रूट टू आ जाएगा, तो जब घटाएगा तो E root two minus E by two, समझ में आ रही बात? तो इसका मतलब घटने वाला तो बी ऑप्शन ही है, चाहे तो, तो बिना सॉल्व किए भी टिक कर सकता है, ये सॉल्व कर लेना, यही आंसर निकल के आएगा। आ रही है बात समझ में, क्लियर है? चलो एक आध सवाल और देख लेते हैं यार, बहुत ज्यादा सवाल हो गए, एक क्वेश्चन और देख लेते हैं इसी बात पे, ठीक है। ये सवाल क्लास में कराए हुए हैं, हर हर क्लास में सवाल कराया जाता है, क्लास का आया हुआ सवाल है। Two identical tennis ball each having the mass m and charge q are suspended from a fix by a length L and what is the equilibrium separation जब दोनों ने थीटा एंगल बनाया वर्टिकल के साथ। भैया ये वही वाला सवाल है जो आपको क्लास नोट्स में देखने के लिए मिला होगा कि ध्यान से देखो, वर्टिकल के साथ एंगल थीटा बनाया है, यहां पर एक चार्ज प्लस क्यू है और यहां पर भी चार्ज एक प्लस क्यू है। आपको शायद ये बात पता होगी, अगर आप एफबीडी बनाओगे नीचे लगेगा एमजी, इसकी वजह से लगेगा इधर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, और भैया इधर लग रहा होगा टेंशन, ये एंगल है थीटा, टी कॉस थीटा बराबर एमजी, टी साइन थीटा बराबर एफ ई, तो सॉल्व करके आता था टेन थीटा बराबर एफ ई बाई एम जी। बात समझ में आ रही है? यही वैल्यूज हमको इन गिवन टर्म्स में लिखनी है। गिवन टर्म्स कौन से हैं भैया? लेंथ एल है, ये वाली लेंथ एल दे दी है, ठीक है। अगर ये लेंथ एल है तो ध्यान से देखो, ये वाली जो लेंथ होगी ये हो जाएगी एल साइन थीटा, ठीक, और ये भी लेंथ जो हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, L sine theta. Just put the value, आप देखो आराम से वैल्यू पुट करते हैं। टेन थीटा बराबर एफ ई, एफ ई बराबर K Q one Q two by R square two L sine theta का होल स्क्वायर, ठीक है, इंटू एम जी।
ठीक, हमसे पूछा क्या उसने, चेक करके देख ले, पूछा क्या है उसने, पूछा है एक्स के साथ। अब एक्स क्या है, है? देख ले भैया, टू आइडेंटिकल सेपरेशन, अच्छा मतलब उनके बीच की सेपरेशन, मतलब आपसे टू एल साइन थीटा पूछिए। मुद्दे की बात यह है, क्या पूछिए आपसे, टू एल साइन थीटा पूछी है, ठीक। तो उसको तू एक काम करना, इसको यहीं पर एक्स लिखना सीधा फटाक से, X square into M G, that means X square बराबर के क्यू स्क्वायर बटे एम जी, के की जगह one upon four pi epsilon लिख देते हैं, ठीक है, one upon four pi epsilon naught Q square by M G into नीचे आ गया tan theta, tan theta is approximately equal to, tan theta is approximately equal to sine theta, और साइन थीटा तो यहां से लिख सकते हैं परपेंडिकुलर, समझ में आ रही बात, perpendicular upon hypotenuse, perpendicular is what, इसको मैंने बोला था पूरे को एक्स बोला था, तो ये हो जाएगा एक्स बाई टू, तो, तो सीधा नीचे लिख सकता है sir x by two L. यार तो अच्छा सवाल हो गया यार मजे मजे में, ठीक है। आओ एक बार चेक कर लेते हैं। तो सर ये एक्स इधर जाएगा तो एक्स क्यू बराबर, ध्यान से देखो, क्यू स्क्वायर बटे two pi epsilon naught M G ऊपर चला गया एल। ये है आंसर भैया, वन बाई थ्री जा रहा है ये तो, क्यू हटाएगा तो पावर वन बाई थ्री जा रहा है बे, ए, गलत, हाँ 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 तीनों मैच कर रहे हैं, चलो कोई बात नहीं। Q square L, Q square L square, गलत, क्यू स्क्वायर एल स्क्वायर, ठीक है, two pi epsilon naught M G, two pi epsilon naught M G, M G square G square, C option is correct. Clear है? आई होप तुझे समझ में आई होगी। क्लास का सवाल, थोड़ी सी कैलकुलेशन, तुझे लग रहा होगा सर आप खुद ही खुद कर रहे हो, यार अब मैं तेरी तरफ देख के तो नहीं कर सकता ना कैलकुलेशन, कैलकुलेशन के लिए तो मुझे उधर ही जाना पड़ेगा ना। तो भाई मुद्दे की बात यह है, ठीक है, मन तो कर रहा था और सवाल कराऊं, भर भर के सवाल कराऊं, ठीक है, आ, क्योंकि टाइम कंस्ट्रेंट भी लिमिटेड ही है बेटा, हमारे पास डेढ़ घंटा या दो घंटे के बीच में ही रखना होता है, ठीक है, और उससे ज़्यादा तो देख भी नहीं सकता। तो निष्कर्ष ये निकला, जिन बच्चों का JEE Main 1 बिगड़ गया है किसी कारणवश, वो एक बार ये देखें, ठीक है, आप नोट्स देखें, जो बच्चे मुझसे पढ़े हुए हैं आप एक बार नोट्स देखें, या जो बच्चे कहीं दूसरे सर से पढ़े हैं आप अपने नोट्स देखें। नोट्स देखने के बाद फिर आप क्वेश्चंस देखें कि पूछा क्या गया है, ठीक। जितने भी क्वेश्चन ये यहाँ पे थे ये सारे JEE Mains में आए हुए सवाल हैं, और मुझे ऐसा नहीं लगा कि एक भी सवाल ऐसा था जो ना होने वाला हो। मेजोरिटी ऑफ द क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे उठाने की पूरी कोशिश की, ठीक, और सारे सवाल बेटा तेरे क्लास नोट से या शीट वगैरह से ही आए हुए हैं, बस सही तरीके से एक्यूरेसी के साथ आपको उन क्वेश्चन को सॉल्व करना है। गलती सिली मिस्टेक्स नहीं होनी चाहिए, सवाल में कोई गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए, कोई फॉर्मूला नहीं भूलना चाहिए। समझ मारी बात? अगर तू एक भी फॉर्मूला भूल गया, डिस्क की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती है भूल गया, तो देख उस पर एक सवाल आ गया। रिंग की वजह से किस जगह पोटेंशियल कितना होता है वो तो भूल गया, उसकी वजह से एक सवाल आ गया। मतलब इस आप मतलब JEE Mains ने तो भाई साहब सच बात बताएं तो पिछले पांच, तीन, चार, पांच साल में तो हद बचा के रख दी है, इतना गिरा हुआ लेवल का क्वेश्चन पेपर बनना है फिजिक्स का, ठीक, लेकिन उसके बाद भी बच्चे नहीं कर पाते हैं।
कहीं ना कहीं या तो मेहनत में कमी होती है या फिर उनको लगता है कि वो सीख गए हैं, उनको आ गया है, लेकिन जब क्वेश्चन करने की बारी आती है तो वो फॉर्मूला भूल जाते हैं, कैलकुलेशन मिस्टेक करना स्टार्ट कर देते हैं। और इन सबका, इन सबका जो मेन रीजन है वो रीजन है मेहनत कम, प्रैक्टिस कम। ऑनलाइन क्लासेस में खासकर बच्चों को थोड़ी देखने की आदत होती है, उसको खुद से सॉल्व करने की आदत नहीं होती है। वो खुद से सॉल्व कम करता है, वो मास्टर से सॉल्व ज्यादा करवाना चाहता है कि कैलकुलेशन भी आप ही कर दो सर। इन that case जो बच्चा इस एटीट्यूड के साथ पढ़ता आया है या आगे पढ़ता जाएगा वो सिलेक्शन से दूर होता चला जाएगा। पेपर देख के तुझे आइडिया लग गया होगा, हमको खुद ही सॉल्व करना है, हमको पेन कॉपी पे रफ कॉपी पे कैलकुलेशन खुद ही करनी है, हमको क्वेश्चन पढ़ पढ़ के खुद ही वैल्यू लिखनी है, खुद ही फॉर्मूला पुट करना है, खुद ही सॉल्व करना है। ये चीज जिस दिन तू सीख जाएगा सिलेक्शन के उतने करीब जाएगा। जितना तू ये उम्मीद करेगा कि सर आप ही करा दो, आप ही पढ़ा दो, पढ़ाना तो चल टीचर का फर्ज है, आप ही क्वेश्चन पढ़ के, आप ही फॉर्मूला पुट करके, आप ही कैलकुलेशन करा दो, वैल्यू भी आप ही पुट करके फाइनल सॉल्व करके आंसर दिखा दो। ऐसे बच्चों का सिलेक्शन कभी नहीं होता है, कभी भी नहीं होता है। जो बच्चे इस स्ट्रेटेजी पे हैं, अपनी स्ट्रेटेजी बेटा बदल दो, अभी भी एक महीने का वक्त है, ठीक है। आप अगर मेहनत करोगे तो यस आप बहुत अच्छा कर सकते हो। सिलेक्शन हो या ना हो वो तो भगवान जी के हाथ में है, लेकिन आने वाला जो एक महीना है, डेढ़ महीना है, उसमें तो तू कम से कम अपना बेस्ट दे, ताकि फाइनल रिजल्ट जो है, जिस तरह तू पढ़ रहा है उस तरह पढ़ के जो आता उससे तो बेस्ट निकल के आए। तो इसके लिए थोड़ा सा आप लोगों को अपनी पढ़ने की जो तरीका है उसको चेंज करना पड़ेगा, फाइट करनी पड़ेगी, खुद से क्वेश्चन को सॉल्व करने पड़ेंगे। समझ में आ रही बात? खुद से सॉल्व करने पड़ेंगे। जिस दिन तू खुद से सॉल्व करेगा रफ कॉपी में और खुद से कैलकुलेशन करेगा, फास्ट कैलकुलेशन करेगा, उस दिन तू सिलेक्शन के करीब जाएगा। बिल्कुल इसी तरह टिके रहिए, मिलेंगे कल, कल या परसों जो भी है नेक्स्ट सीरीज में, हो सकता है होपफुली नेक्स्ट चैप्टर हमारा कैपेसिटर हो, उसमें भी इसी तरह के सवालों के साथ मिलेंगे। टेक केयर बेटा। और हाँ बेटा, जो लोग कल का लेक्चर अटेंड कर, मतलब नेक्स्ट लेक्चर अटेंड करें, ठीक है, मैं उनसे एक बात बोलूंगा, चाहे क्लास कोई से भी सर ले, मैं लूं या फिर जो है आदित्य आनंद सर लें या फिर राजवंश सर लें, हम तीनों में से ही कोई ना कोई क्लास लेंगे, ठीक, जिनका क्लास का स्केड्यूल थोड़ा सा बिजी फ्री रहेगा, आप समझ जाओ कि और भी क्लासेस होती हैं, वो वाले सर क्लास लेंगे। तो जो भी क्लास लें उससे पहले उस पर्टिकुलर चैप्टर, ठीक है, के नोट्स के क्वेश्चंस एटलीस्ट आप पढ़ के जरूर आए। अगर आपने देख लिया है कि यार ये क्लास आ गई है इस पर्टिकुलर चैप्टर की, तो वो अटेंड करने से पहले सारे फॉर्मूले रिवाइज कर लें, रफ कॉपी पे, रफ कॉपी पे नोट्स को बंद करके सारे ब्लाइंडली जब आप फॉर्मूला लिख लोगे एक तरीके से, तब समझ जाना कि इस डिस्कशन क्लास का मजा तभी आएगा। वरना फिर यही होगा, तू सवाल देखेगा तो कहेगा हाँ तो आता है, उसका फॉर्मूला तो पढ़ा था जिसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड इतनी होती है, और वही सवाल जब एग्जाम में आया तो तू नहीं कर पाया था। समझ मारी बात? इस बात का ध्यान रखना है बेटा। Take care.